हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस video में देखेंगे complete React JS CRUD operation using Axios. जी हाँ गाइस, तो आज इस video में हम complete HTTP method that is your GET, POST, PUT and then DELETE इसको कवर करने वाले हैं। एंड इसको अगर इन सिंपल टर्म्स आपको बोलूँ तो आपका CRUD operation जो कि आपका होता है create, read, update and then delete. Believe me guys, हम रियल एपीआई के साथ इसको परफॉर्म करने वाले हैं। तो इसका मतलब ये कि जो भी हम CRUD operation perform करेंगे वो रियल एपीआई में ही अपडेट, DELETE, क्रिएट, रीड जो करना है वो आप हम वहां पे करने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे आप एप्लीकेशन देख सकते हो, ये जो एप्लीकेशन है इसको आज हम इस video में क्रिएट करने वाले, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। एंड Axios का जो तरीका मैं आपको बताऊंगा by using an instance of an Axios, वो एक प्रोफेशनल तरीका है जो आपको लाइक बहुत सारे एक्चुअल एप्लीकेशंस में देखने मिलेगा। तो वो तरीके से मैं आज आपको बताने वाला हूं। एंड इस video को आप एंड तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। एंड सेकंड, मैं इस प्रोजेक्ट को बिल्कुल फ्री एंड then paid दोनों सर्वर में होस्ट करने वाला हूं, ताकि आप इस प्रोजेक्ट को अपने रेज्यूमे में ऐड कर सको, दुनिया के साथ शेयर कर सको। एंड थर्ड, आप लोगों के लिए बहुत ऑसम न्यूज़ ये कि इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। एंड साथ ही साथ if you want my entire YouTube video source code at only two forty nine rupees, जी हाँ गाइस, सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज में सारे H T M L, C S S, React, MERN, Node, Express, P H P, MySQL सारे जितने भी हैं सबका सोर्स कोड चाहिए एट ओनली टू फोर्टी नाइन। तो उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड गाइस इस video का लाइक टारगेट हम रखते हैं सिर्फ और सिर्फ फाइव थाउजेंड लाइक्स, तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब हम बिना किसी देरी के video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू समझाता हूं एंड धीरे धीरे हम चार वीडियोस में इसको कंप्लीट करेंगे। दिस इज यू गाइस, ये आप हो। आप लेट से आपने सर्च किया अपने ब्राउजर में, let it be your Chrome, Firefox, Microsoft Edge, Opera, जो भी, आपने Thapa Technical dot com search की। तो जब भी आप ये सर्च करते हो तो आप ये क्या कर रहे हो, आप एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट कर रहे हो। एंड किसको रिक्वेस्ट करते हो आप? आप सर्वर को। बेसिकली अगर हम कोडिंग की बात करते हैं तो हम हमारे बैक एंड को रिक्वेस्ट करते जो कि डेटाबेस में जाता है। फिर अब वहाँ पे वो सर्च करता है कि जिस चीज़ का आप रिक्वेस्ट कर रहे हो क्या वो अवेलेबल है या नहीं। अगर है तो हमें वो क्या गाइस वापस रिटर्न करता है, एक रेस्पॉन्स। अब मैं आगे बताऊंगा ये सारी चीज़ें, बट एक चीज़ तो आपने नोटिस कर ली कि हम कब रिक्वेस्ट की बात करते हैं एंड then हम हमें कब रेस्पॉन्स मिलता है। ऑब्वियस अगर आप किसी को नॉर्मल कॉल भी करते हो तो अगर सामने से कुछ हाई हेलो आया मतलब उसने हमें रेस्पॉन्स किया, ये तो एक नॉर्मल कॉमन सेंस वाली बात थी। तो यहाँ पे भी सेम हुई है, ठीक है। एंड जब हमें रेस्पॉन्स मिलता है तो बेसिकली वेबसाइट आपको दिखाई देता है जिसमें H T M L, C S S and JavaScript के थ्रू वो बना होता है। ये तो एकदम बेसिक था, बट अब यहाँ पे Axios का क्या काम एंड साथ ही साथ ये एच टी टी पी मेथड्स क्या होते हैं एंड कितने टाइप्स के मेथड हमें अवेलेबल हुए, तो आप गाइस यहाँ पे देख लीजिए एच टी टी पी मेथड्स। तो बेसिकली मैं अगर आपको बताऊँ तो चार टाइप्स जो एकदम ज़्यादा यूज होता है, जिसमें number one is your POST, then guys आप देख सकते हो GET, PUT या patch and then guys delete. अब ये जो चारों चीज़ें आपको दिखाई दे रही यही है आपके एच टी टी पी के मेथड्स। एंड ये क्यों काम आता है वो तो जब हम वन बाय वन अभी video को कंटिन्यू करेंगे तब पता चल जाएगा, बट एटलीस्ट आपको ये तो पता चल गया कि रिक्वेस्ट क्या है, रिस्पॉन्स क्या है और ये जो मेथड है वो कौन-कौन से है। तो जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं तो इन चारों में से कुछ एक हम रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं। लेट से मैंने POST रिक्वेस्ट की सर्वर को, लेट से मैंने GET रिक्वेस्ट की सर्वर को, लेट से मैंने PUT के थ्रू रिक्वेस्ट की सर्वर को, लेट से मैंने DELETE के थ्रू रिक्वेस्ट की सर्वर को। ये आपको पता चल गया। अब और आगे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसको मैं और फर्दर आपको लेके जाऊं तो where is this CRUD operation, ये कर्ड, ये जो बेसिकली, uh, वर्ड है ये कहाँ से आया and what is the meaning of this curd. ये दही वाला कर्ड तो नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। We have this POST. POST मतलब क्या होता है? POST मतलब ये कि गाइस आप कुछ डेटा है जो सर्वर को भेज रहे हो एंड ये बोल रहे हो कि आप इसको गाइस ऐड कीजिए अपने सर्वर के डेटा में। Let's see, um, जैसे कोई रजिस्ट्रेशन करता है तो आप उनका डेटा ऐड करते हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रिएट, राइट। नया यूजर आया, आप उसका अकाउंट क्रिएट कीजिए। Then we have this get. Get मतलब, अ, यार मुझे सोर्स कोड दो ना, आप बोलते हो ना, तो आप क्या चाहते हो, GET करना चाहते हो मेरे सोर्स कोड को फ्री में, जो कि मैं प्रोवाइड भी कर रहा हूँ, तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। तो GET मतलब पाना, मतलब रीड, है ना। अगर आप सर्वर से कुछ मांग रहे हो तो वो जब आपको देगा तो आप रीड ही करोगे, और तो आप क्या ही करेंगे, कंप्यूटर छू के मैं कुछ कर नहीं सकता, उसको सिर्फ देख सकता हूँ, मतलब रीड। Then PUT, अब ये PUT एंड देन पैच, ठीक है, ये बेसिकली आपके जब आपको कुछ अपडेट करना, फॉर एग्जांपल यूजर रजिस्ट्रेशन करना चाह रहा था, गलती से किसी और का नंबर दे दिया, अब उसको ओटीपी आ नहीं रहा है, अब उसको अपडेट करना अपना, अ, मोबाइल नंबर, तो क्या करेगा वो, रिक्वेस्ट ही करेगा ना। अब हमारे बैक एंड में या डेटाबेस में जहाँ पे स्टोर है वहाँ पे चेंज करना है, तो इधर वी यूज PUT या तो पैच, PUT या तो पैच, क्या है डिफरेंस मैं बताऊंगा, ठीक है। PUT बेसिकली कंप्लीट आपका पूरा डेटा, अ, एक साथ ही हटाता है एंड नया डेटा डालता है पैच में। अब, अ, मतलब अगर 100 वर्ड है तो किसी 10-20 को चेंज करना हो तो बेसिकली इस तरीके से काम करता है। डोंट वरी, जब हम प्रैक्टिकल देखेंगे तब समझेगा, अभी तो ऊपर ही जाने वाला है। तो अब बस आप इतना समझ लो, जब हमें अपडेट करना हो तब हम PUT request, ये जो मेथड है उसका यूज़ करेंगे। एंड एट द एंड तो गाइस अब लेट्स से आपने यूजर, अ, बेसिकली आपने अपना अकाउंट क्रिएट किया, आपका काम हो गया, मतलब मेरे को नहीं, मतलब मुझे अपना प्राइवेसी चाहिए, मुझे अपना अकाउंट हटाना है, तब आप क्या करते हो, DELETE करते हो। तो DELETE तो DELETE ही है। तो एक चीज़ आपने नोटिस की, POST, GET, PUT and DELETE, ये तो आपके एक्चुअल एच टी टी पी मेथड है, बट इसको अगर हम थोड़ा इन सिंपल टर्म्स में समझते तो एक का काम है क्रिएट करना, दूसरे का काम है रीड करना, तीसरे का काम है अपडेट करना, चौथे का काम है DELETE करना। सो अगर हम इन चारों का फर्स्ट जो, अ, लेटर है उसको अगर हम ले, so this is your C, this is your R, this is your, uh, U and this is your D. C R U D, CRUD, तो कर्ड मतलब ही आपका create, read, update and delete, and ये ऑपरेशन करने को ही CRUD operation बोलते हैं। कहीं ना कहीं ये आपका एक फुल स्टैक के अंदर आ गया, जिसमें आपका आप DELETE, क्रिएट भी कर रहे हो, रीड भी कर रहे हो, अपडेट भी कर रहे हो एंड DELETE भी कर रहे हो। तो I hope guys at least CRUD operation, H T T P methods उसके साथ जो रिलेटेड है एंड ये रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स हम कब इसका यूज़ करते हैं, ये तो आपका क्लियर हो गया। अब इसमें Axios का क्या काम है वो तो अब हम देखेंगे, लेकिन I hope ये आपको पता चल गया, क्योंकि इतना आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी था। Alright alright guys, I know आपके मन में बहुत इच्छा हो रही कि भाई कौन सा प्रोजेक्ट हम बनाने जा रहे हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पे चल रहा हूँ एंड बूम गाइस, तो ये जो कुछ आपको दिखाई दे रहा है गाइस, यहाँ पे जो भी डेटा मिल रहा है हमें रियल टाइम जो एपीआई है जेसन प्लेस होल्डर का, वहाँ से हमें मिल रहा है। ये सब कुछ यहाँ पे पूरा कंप्लीट CRUD operation हम देखने वाले हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले देखो यहाँ पे we have this particular portion ना, मैंने द मोमेंट रिफ्रेश की मुझे डेटा आ गया। तो जो CRUD operation में एक रिक्वेस्ट था, method that is your GET या रीड, वो तो हो गया, हमें डेटा ऑलरेडी मिल गई यहाँ पे। नाउ दूसरा होता है गाइस क्या आपका POST करना। POST मतलब क्या है कि आप अपने एंड से डेटा आप ऐड करना चाहते हो अपने एपीआई पे। फॉर एग्जाम्पल कोई यूजर आए और अपना रजिस्ट्रेशन करके डेटाबेस में ऐड करना चाहता है, तो मैं यहाँ पे देखो क्या करता हूँ, मैं लिख देता हूँ टाइटल में POST डेटा। ठीक है, मैंने टाइटल लिखा थापा एंड मेरा जो बॉडी है मैंने लिखा POST डेटा एंड मैं ऐड पे क्लिक कर रहा हूँ। तो with in a few second अगर आप देखोगे, मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, मैं अगर नेटवर्क पे चलता हूँ तो अब ऑल राइट, वो तो अभी फ़िलहाल जा चुका है, बट हाँ एटलीस्ट अगर मैं कंपोनेंट में जाता हूँ, फॉर्म पे जाता हूँ, तब आप देखोगे कि गाइस यहाँ पे हमारा इतना सारा डेटा है। ठीक है, एंड अगर मैं अब एकदम बॉटम पे जाऊँगा एंड बूम गाइस सी, ये देखिए, ये देखिए ज़रा 101 ऑटोमेटिक एंड यहाँ पे मुझे मेरा डेटा आ गया। तो कभी आपने ये सोचा था कि जेसन प्लेस होल्डर पे आप अपना खुद का डेटा ऐड कर सकते हो? एंड गाइस जो तरीके से हम इसको ऐड कर रहे हैं वो देखोगे तो आपको और मज़ा आ जाएगा। एंड आपने कभी ये ऐसा भी देखा नहीं होगा कि जहाँ पे आप दो दो इनपुट फील्ड के डेटा को एक साथ आप ऐड कर रहे हो। हर बार आपने टू डू देखा होगा जिसमें एक ही फील्ड होता है, लेकिन क्या हो जब दो डेटा हो एंड साथ ही साथ आपका लोकल हम जेसन फाइल नहीं, हम हमारा जो एक्चुअल एपीआई का फाइल है उसके साथ खेल रहे हैं, समझ रहे हैं, एक्चुअल एपीआई। तो मैंने कहा ना बहुत मज़ा आएगा। तो हमने रीड कर लिया डेटा, हम रीड कर ही रहे, मैंने डेटा ऐड भी करवा दिया, भाई मेरे एपीआई में डेटा ऐड करो, ये देखो डेटा ऐड भी हो गया है। अब थर्ड आता है गाइस आपका अपडेट करना। तो हम कैसे अपडेट करते हैं, देखिए मैं यहाँ पे चलता हूँ, लेट्स से ये सेकंड वाला, इस पर मैं एडिट पे क्लिक करूँगा, ध्यान से देखना। अभी ये क्या दिख रहा है आपको, ऐड दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। सो द मोमेंट अगर मैं इसको एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी देखो क्या हुआ, ये जो पर्टिकुलर पार्ट था, ध्यान से देखना आप, ये ठीक है, ये यहाँ पे चला गया। एंड अगर मैं आपको बताऊँ तो ये यहाँ पे आ गया, तो टाइटल इधर चला गया, बॉडी यहाँ पे चला गया, जो थोड़ी देर पहले ऐड था वो अब हो गया यहाँ पे एडिट। इट मीन्स कि अब हम इसको अपडेट करना चाहते हैं, एंड किसको, सिर्फ हमारा ये जो पर्टिकुलर डेटा है सिर्फ उसको। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कैसे हुआ होगा, राइट, क्योंकि दो दो इनपुट फील्ड है यहाँ पे। तो लेट्स इसको मैं लिख देता हूँ अगेन यहाँ पे थापा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ POST अपडेटेड, ठीक है। एंड द मोमेंट मैं अगर एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, सी देखा क्या हुआ, ये देखो ध्यान से देखना जरा क्या हो गया। ये पर्टिकुलर पोर्शन देखो सारे एम्प्टी हो गए, जो थोड़ी देर पहले गाइस आपका एडिट था वो फिर से अब ऐड हो गया। इट मीन्स फिर से हम POST करेंगे ना कि अपडेट करेंगे। एंड देन जो डेटा था वो टाइटल चेंज हो गया, न्यूज़ में जो था वो POST अपडेटेड आ गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड अब लेट्स से ये वाला जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट नहीं चलो इसी को ही मैं अपडेट, ये जो पर्टिकुलर डेटा है इसको अब हम जो फोर्थ बचा एक, that is your delete. The moment मैं DELETE पे क्लिक करूंगा वो DELETE भी हो गया। एंड जो नंबर है वो अभी भी टू है क्योंकि वो ऐसे उसका जगह खाली नहीं है, वो कोई और उसका जगह ले लेता है। एंड अगर मैं बॉटम पे जाता हूँ, बॉटम पे जो थोड़ी देर पहले मेरा एक सौ एक था वो वापस अब ये सौ हो गया है। बट या तो आप देख रहे हो ना गाइस किस तरीके से हमारा ये जो एप्लीकेशन है, द मोमेंट मैं रिफ्रेश करता हूँ सब बैक टू नॉर्मल, क्योंकि ये हमारा खुद का, मेरा एपीआई तो नहीं है, किसी और का एपीआई है, वहाँ पे मैं छेड़खानी नहीं कर सकता। बट फिर भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे एक React full stack complete CRUD operation में बताऊंगा यूजिंग Axios, वो भी ऐसा तरीका जो आपने ना देखा हो। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, आप इसको बिल्कुल मिस नहीं कर सकते। ये दिखने में ईजी लग रहा है बट जो तरीके से हम करेंगे गाइस वो तरीका अगर आपको पता चल गया तो फिर आप बहुत easily guys like project create कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं हमारे वी एस कोड एडिटर पे, ठीक है। एंड uh, मैंने कल के दिन एक video बनाया था कंप्लीट Axios, uh, तो उसको भी चेकआउट कर सकते हो। एंड हाँ, एक और चीज़, ये पूरा का पूरा हमारा रिएक्ट uh, जो सीरीज है उसके ऊपर है, वर्जन 19 को लेके मैंने पूरा सीरीज बनाया। तो गाइस अगर आप 2025 में भी देख रहे हो ना तो बिल्कुल मत घबराना, क्योंकि वर्जन 19 तो 2024 में आया ही नहीं <laughs> और मैंने बना भी दिया, समझ रहे हो। तो लाइक अगर आप 2025 में देख रहे हो तो this is the best. And जो रिएक्ट राउटर है वर्जन 6.4 वो भी अभी तक आया नहीं है, मैंने उसको लेके बना दिया, ठीक है। बेसिकली उसमें जो जो फंक्शनैलिटी आने वाली थी उसको लेके मैंने पूरा वेबसाइट बनाया, तो इसको भी जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। एंड गाइस अभी पीपीटी में मैंने जो वेबसाइट दिखाया तो वो एक्चुअल वेबसाइट है मेरा अपना Thapa Technical डॉट शॉप। अगर आपको मेरे कंटेंट पसंद आते हैं you know एंड अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो मैं नहीं कहता खाली आप मुझे कुछ दे दीजिए, उसके बदले मैं भी कुछ देना चाहता हूँ। डेट्स वाई गाइस मेरे पूरे यूट्यूब करियर में आज तक मैंने जितने भी वीडियोस बनाए सारे ए टू जेड सब मैंने सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ के कोड पे रखा हुआ है। सब कुछ आपको मिलेगा, बिलीव नहीं कर सकते आप, एक बार इसको जस्ट चेक कीजिए। टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मेरी पूरी यूट्यूब करियर की आ, मेरी जो नॉलेज है आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये मैं बस सपोर्ट के लिए, अगर आप चाहते हो तो आप इसको बाय कर लीजिएगा, उसके बदले मैं आपको लाइक सौ हज़ार गुना ज़्यादा रिटर्न ये सब कुछ दे रहा हूँ, ठीक है। ज़रूर चेकआउट कीजिएगा।
ऑल राइट, अब हम स्टार्ट करते हैं। तो क्या करना है सबसे पहले देख लीजिए, मैं इसको क्लीन करता हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें हमारा जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करना है। हम रिएक्ट में काम कर रहे हैं एंड आज के टाइम में अब वो क्रिएट रिएक्ट ऐप तो गया, हमें क्या चाहिए, वीट। तो वीट में कैसे काम करते हैं मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। सबसे पहले तो मेक श्योर कि आप जिस पर्टिकुलर फोल्डर में काम करना चाह रहे हो उसके अंदर आप आ जाओ। नॉर्मल ये बच्चों वाला है, ठीक है। Then N P M, एक सेकेंड, आप इस स्मॉल में लिखो N P M create Vite at the rate and then latest, ये आपको लिखना है। तो आपको आपका प्रोजेक्ट का नाम बोलेगा, तो मैं बोल देता हूँ underscore full underscore stack underscore Axios. It doesn't matter आप कुछ भी नाम दो, बट मुझे याद रहेगा कि React full stack with Axios, मतलब ये था। मैं मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ React, you know down arrow करके, and by using a JavaScript and this is it. तो बहुत क्लियरली देख सकते हो कि अब यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ फिर से, ठीक है, ओवर here. तो इन्होंने बोला कि वंस जब आप एक करते हो तो आपको पहले उस चेंज डायरेक्टरी बेसिकली उस फोल्डर के अंदर आना है, फिर आपको जितने भी पैकेजेस है डिपेंडेंसीज उनको इंस्टॉल करना है एंड then आपको रन करना है, ठीक है। तो ठीक है, C D and then tab press करूँगा, उसके अंदर गया। अब N P M and then install इन्होंने बोला, तो वो मैं कर रहा हूँ। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि हम ऑब्वियसली Axios में काम कर रहे हैं तो हमें Axios भी लगेगा, ठीक है। तो एन पी एम Axios लिखिए, यहाँ पे आइए एंड यहाँ पे कुछ आपका इस तरीके से हो जाएगा। एंड बाय the way अगर आपको Axios के बारे में जानना हो देन कल ही के दिन मैंने एक video बनाया था learn Axios in React in twenty minutes. तो इस video को एक बार आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर ये देख लिया तो आज का video ऑलमोस्ट आपका डन है फिर, ठीक है, क्योंकि काइंड ऑफ यही आने वाला है, ठीक है। तो इस पर मैं चलता हूँ, ये देखो N P M install Axios copy करता हूँ एंड uh, एक बार क्लियर करके अब मैं वापस इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ क्योंकि हमें ये भी चाहिए। सो वंस देखो ये मेरा इंस्टॉल हो गया, ठीक है, N P M run and then dev, ठीक है। तो आ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑलवेज ये रहता है कि जब भी हम video बनाएं आपको पैकेज डॉट जेसन फाइल दिखाए, ताकि अगर आप लेट से पाँच साल बाद देख रहे हो तब तो गाइस कुछ बोल नहीं सकते पाँच साल बाद तो, बट हाँ एटलीस्ट अभी मैं इतना गारंटी दे सकता हूँ कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए ये जो वर्जन आपको ये दिखाई दे रहा है ना, तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे यहाँ पे आते हो, ठीक है, एंड इस जगह पे ये जो सेकेंड video आपको दिख रहा है गाइस, सेकेंड video में क्या बोला है, इंस्टॉल करना रिएक्ट वर्जन 19। तो क्योंकि अभी हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं, अभी मैं अगर करूँगा तो वर्जन 18 ही होगा क्योंकि 19 अभी तक आया नहीं है। लेकिन आठ से बेसिकली जो रिलीज कैंडिडेट स्टेट स्टेज है उस पर हमारा वर्जन 19 आ चुका है। तो मैंने वर्जन 19 इंस्टॉल करके आपको बताया। तरीका यही है, बस आपको आर सी आर सी लिख के कर देना है, बट वो मैं अभी नहीं करूँगा। फिलहाल हमारे लिए जो CRUD operation इसको देखना इंपॉर्टेंट है यूजिंग Axios, बट इसको आप जरूर देख के वर्जन 19 में कन्वर्ट कर लेना एंड then आप वो स्टार्ट कर सकते हो, कोई डिफरेंट नहीं। बट ये आप देख सकते हो Axios React and then our React DOM, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करो, this is it, all right. तो सबसे पहले सोर्स पे चलते हैं, we have this app dot J S X, इसको मारो गोली जल्दी से यहाँ पे। So let's go with const, we have a app Let's go with return H one hello React CRUD operation, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। ऑब्वियसली गाइस आपको इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, export default, and here we have our app. Control S save कर रहा हूँ एंड ये ऑलरेडी 5174 पे रन कर रहा है। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे चलते हैं, वो हो जाएगा हमारा 74, क्योंकि 73 में तो हमारा प्रोजेक्ट रन कर रहा है जो हमें बनाना है। तो hello React CRUD operation, alright perfect. मैं यहाँ पे चलता हूँ, index dot C S S इसको मारो गोली, app dot C S X इसको भी मारो गोली, ये हमें नहीं चाहिए फालतू के सब, ठीक है। इसको हटाया, इसको हटाया एंड या दिस इज इट. तो अब अगर मैं चलता हूँ तो hello React CRUD operation perfect, ठीक है। सो हमारा इतना काम हो गया। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान से सुनिएगा, आपको ये मिस नहीं करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, अभी आपका जो सोर्स फोल्डर है, अब हमें यहाँ पे Axios की मदद से डेटा को GET करना है, ठीक है। सबसे पहला तो यही है, डेटा को GET कर लूँ एटलीस्ट। तो सोर्स फोल्डर पे हम एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे। कन्वेंशन ये बोलता है कि इधर जब भी आप एपीआई के साथ खेल रहे हो तो आप या तो सर्विसेज फोल्डर बनाओ, या तो यूटिल्स वाले फोल्डर बनाओ, या तो एपीआई वाला फोल्डर बनाओ। तो आप सर्विसेज भी बना सकते हो। कल के video में मैंने सर्विसेज बनाया था, बट आज मैं एपीआई बना रहा हूँ एंड मैंने छोड़ दी। अब इस फोल्डर के अंदर मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ एंड मैं नाम रख दूंगा इसका इस तरीके से POST A P I dot J S X. आप ऑथ ए पी आई सुना होगा आपने, है ना, बहुत सारे अलग अलग है, बट मैंने POST ए पी आई कर दी इस तरीके से। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जब भी आप Axios के साथ काम करें, we need to create an instance of our Axios. तो हम कैसे इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। So guys we need to write Axios dot, we have this create method, ठीक है। अब ऑटोमेटिक सजेशन तो आना चाहिए था, बट मुझे आया नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब भी आप Axios के साथ काम करते हो, सो मेक श्योर कि ये जो Axios है, you need to import from your Axios, this is it. So all right, तो ये जो इंस्टेंस अब हम क्रिएट कर रहे हैं उसका एक नाम हमें देना है, कोई ना कोई एक वेरिएबल में तो हमें उस इंस्टेंस को स्टोर करना पड़ेगा, तो उसका नाम मैं दे देता हूँ एपीआई। मोस्टली हम एपीआई ही देते हैं एंड एक कॉन्स्ट हो गया, चलो ठीक है। अब ये जो क्रिएट मेथड है इसके अंदर हमें एक ऑब्जेक्ट पास करना रहता है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर हमें एक प्रॉपर्टी डिफाइन करनी पड़ती है जिसका नाम है बेस यूआरएल, एंड ये जो हमारा बेस यूआरएल है इसकी हमें एक वैल्यू देनी है and that is your actual API, जिस जहां से आप डेटा को GET करना चाह रहे हो, ठीक है। तो हमारे केस में बहुत सारे डेटा मैंने सोचा गाइस, you know, but मुझे लगा कि फिलहाल आप लोगों के लिए यही सिंपल सा एक मैं बना के रख देता हूँ। So here we have a POST, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से मैं यहाँ पे आके इसको मैं कर देता हूँ, आ, आ, मैंने पेस्ट कर दी। So this is our property, this is our value. अब बेस यूआरएल, बेस मतलब ऑलवेज क्या होता है कि एक ऐसा बेस जो ऑलवेज सेम रहेगा। जैसे आप घर बनाते हो तो आपका घर का बेस बनता है, उसके ऊपर आप जितना माला उठाना उठाओ, जो चीज़ें रखना रखो। तो उसी तरीके से ये टाइपिको डॉट कॉम ये आपका बेस है एंड ये जो POST है ये आपको यहाँ पे इस तरीके से नहीं लगेगा। तो मैंने बस इतना क्रिएट करके छोड़ दी। सो नाउ आपका इंस्टेंस बन के रेडी है। अब हमें क्या करना होता है, अब हमें फंक्शंस क्रिएट करने पड़ते हैं, उस फंक्शन में हमें कौन सा मेथड हमें यूज़ करना है वो डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल GET मेथड, ठीक है, GET मेथड मतलब हमें डेटा को GET करना है। अब कैसे करेंगे देखो, so it's a const and मैं पहले एक्सपोर्ट कर दे रहा हूँ इसको, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट GET POST कर देता हूँ equal to basically fat arrow function, बाकी कुछ नहीं है। एंड यहाँ पे रिटर्न, अब देखो ये जो आपका इंस्टेंस है एपीआई, समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ, तो बेसिकली ये जो आपको दिख रहा है ये जो एपीआई है और ये जो एपीआई है दोनों सेम है। ये मैं अब इंस्टेंस यूज़ कर रहा हूँ। अब इस इंस्टेंस के पास बहुत सारे मेथड्स आ चुका है, जिसमें से एक है आपका ये देखो ऑटोमेटिक आ गया GET मेथड। एंड यहाँ पे अब आपको वो आ, उसका जो रूट है या जो पाथ है वो डिफाइन करना है कि ये तो चलो बेस हो गया, उसके बाद क्या, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे वापस आते हैं, मैं बैक चलता हूँ, ध्यान से देखना, रूट्स है यहाँ पे इतने सारे, जिसमें से अगर आपको GET करना हो तो फॉरवर्ड स्लैश POST आपको लिखना पड़ेगा, आपका जो भी है, and then forward slash post, तो आपको डेटा आ जाएगा। अगर आपको डेटा को ऐड करवाना है तो वी हैव दिस POST, अगर अपडेट करवाना है तो वी हैव दिस PUT, अगर DELETE करना है तो ये। तो ये एक आगे जाके मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि ये क्यों यहाँ पे forward slash one forward slash one है, यहाँ पे GET के टाइम ये ऐसा क्यों है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बट फिलहाल अभी आप इतना समझो कि बेस यूआरएल में अगर मैं फॉरवर्ड स्लैश POST डाल दूंगा एंड एंटर हिट करूंगा तो मुझे डेटा आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ध्यान से देखना, इसको मैं आई गेस और फर्दर जूम आप लोगों के लिए कर सकता हूँ। परफेक्ट, ये देखिए ये मेरा बेस है, राइट। फिलहाल ये तो मेरा बेस है एंड फॉरवर्ड स्लैश ये जो POST आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश POST, यहाँ पे देखिए forward slash and then post, तो ये अब मुझे वहाँ पे ऐड करना है क्योंकि ये मेरा क्या है, रूट है ना, तो फॉरवर्ड स्लैश POST, ठीक है। एंड कंफ्यूज मत हो जाना, ये एच टी टी पी मेथड नहीं है, ये जस्ट इन्होंने दिया है यहाँ पे कि आपको ये POST इसको कॉल करना पड़ेगा, ये आपका बेस, उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश POST, ठीक है। एंड जब भी आप इस फंक्शन को आप कॉल करोगे कहीं पे भी, वो क्या करेगा, बेस यूआरएल तो आपका ये है ही, फॉरवर्ड स्लैश ऐड जो है एट द एंड में अपेंड कर देगा। एंड अब आपको बस इस फंक्शन को कॉपी करना है। मैं चलता हूँ मेरे app dot J S X file पे, ठीक है, इसको हटा रहा हूँ। एंड यहाँ पे आ, एक काम करता हूँ मैं इस जगह पे कंसोल डॉट लॉग एंड ये जो डेटा है फंक्शन बेसिकली, इसको पहले तो देखो मैंने इंपोर्ट कर ली हमारा एपीआई यहाँ से, एंड मैंने इस फंक्शन को कॉल की। लेट्स सी व्हाट हैपेंड, क्या होता है अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ। मैं इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, कंसोल पे चल रहा हूँ, ओ my god see I am getting a promise, मुझे एक प्रॉमिस मिल रहा है। मुझे क्या मिल रहा है यहाँ पे, मुझे एक प्रॉमिस मिल रहा है, आप देख सकते हो भैया I am getting a promise and जो कि फुलफिल्ड भी हो चुका है, ठीक है। सो अब हमें क्या करना होगा, देखो कभी भी अगर आप रिएक्ट में काम करो डायरेक्टली आप GET डेटा को GET नहीं कर सकते। उसके लिए what we need to do, we need to use the use effect ठीक है। एंड गाइस ये सब मैं अपने रिएक्ट वर्जन 19 सीरीज में अपडेट कर चुका हूँ, तो प्लीज़ मेक श्योर उसको अच्छे से देखिए। यूज इफेक्ट में मैं, अ, GET POST डेटा करके मैंने एक फंक्शन कॉल की, ठीक है। मैंने एक फंक्शन यहाँ पे मैं कॉल कर रहा हूँ एंड वो जो मेरा फंक्शन है मैं यहाँ पे डिफाइन करूँगा, सिंपल है ना। एंड ये आप इस तरीके से नहीं कर सकते। एंड जब भी आप गाइस you know, uh, Axios के साथ खेलते हो या कोई भी एपीआई का डेटा चाहते हो, वी ऑल नो कि वो हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है। सो इधर you can go with dot then dot catch वाला मेथड, और एल्स उससे भी बेटर है आपका एसिंक अवेट। तो एसिंक अवेट के लिए आपको आपके फंक्शन को एसिंक बनाना पड़ता है। कॉन्स्ट रेस्पॉन्स, ये जो वेरिएबल है इस पर मैं अपना जो डेटा है जो मेरे एपीआई से मुझे मिल रहा है वो स्टोर करना चाहता हूँ। सो GET POST मैंने यहाँ पे कॉल कर दी। अब इसका जो भी डेटा आ रहा होगा मैं उसके लिए वेट, आई मीन वेट करूँगा। तो we need to write the await. And अब अगर मैं कंसोल डॉट लॉग एंड ये जो रेस्पॉन्स है पास कर दूँ, अब मैं इसको हटा रहा हूँ, इसकी कोई मुझे नीड नहीं है, दिस इज इट। तो मैंने ज़्यादा कुछ नहीं की, बस ये जो मेरा यूज इफेक्ट है मुझे ऊपर इसको, अ, ऐड करना पड़ेगा। हाँ, by the way guys, so it's a import, we have a use effect from our React, this is it, ठीक है। सो बस इतना ही करना था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। We need to create an instance and then आपको गाइस अब आपका एक एक फंक्शन क्रिएट करते जाना है। एंड ये जो फंक्शन क्रिएट की मैंने GET मेथड यूज़ की है डेटा को रीड करने के लिए, एंड मैंने जस्ट उस फंक्शन को कॉल किया GET POST, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड बस मैंने प्रॉमिस यूज़ कर दी, डेटा आप जो भी मुझे मिलेगा यहाँ पे मिलेगा। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखिए मुझे मेरा डेटा आ गया, मुझे मेरा डेटा आ गया यहाँ पे। अब कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं। कितनी ईजिली Axios में अब आप देख सकते हो कि हम डेटा को GET कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक ब्यूटी आपने ये देखा होगा, अगर आप फेच यूज़ करते तो इतनी जल्दी आपको डेटा नहीं मिलता, आपको फर्दर रेस्पॉन्स डॉट जेसन करना पड़ता एंड उसको कुछ तो भी आप कौन से डेटा करते इस तरीके से, राइट। तो ब्यूटी ये है Axios में कि अब आपका ये जो जेसन ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो पोर्ट्स पार्ट है ये ऑटोमेटिक करके हमें वो दे रहा है, आपको उसकी करने की नीड ही नहीं। देखो ना यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको डेटा मिल रहा है, ये देखो डेटा बाय डिफॉल्ट आपको वो दे रहा है, ये देखो यहाँ पे। तो अब मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं अगर सिर्फ रेस्पॉन्स डॉट डेटा जो वो मुझे मिल रहा है तो मैं अगर सिर्फ इतना भी कर दूंगा तो ये देखो मुझे पूरा डेटा आ गया। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मुझे पूरा डेटा आ गया बिना जेसन में कन्वर्ट करे। So this is the power of your Axios. And और भी बहुत सारे हैं एंड पावर एकदम अच्छे से समझने के लिए पूरा डिटेल में Axios को, तो आई हाईली रिकमेंड इस video को एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। इसलिए मैंने कल ही डाला था, आप एक बार देख लीजिए, मजा आ जाएगा। थोड़ा बहुत कंपेरिजन करके बताया मैंने, ठीक है। बाकी आज हमें तो CRUD operation देखना था, बट आज गाइस इस video के लिए इतना ही। कल के video में मैं अब आपको ये बताऊंगा इस डेटा के साथ आप कैसे खेल सकते हो, कैसे आप इतना जो ऑसम लुक है वो क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हमें गाइस POST करना है, अपडेट देखना है, DELETE देखना है, इसको और बेटर करना है, तो बहुत सारी चीज़ें बाकी। लेकिन इत, आज इतना video से आपको बहुत कुछ आइडिया तो आ ही गया होगा। अच्छा हाँ यार, एंड मुझे पता ना आप में से कितनों ने इस तरीके से आप, आप काम किया था पहले, ठीक है। Let me know in the comment section. अभी फिलहाल हमारा वेबसाइट कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है एंड जो डेटा हमें चाहिए था वो हमने कल के video में देखा यूजिंग GET मेथड कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं विथ Axios. तो बहुत इंपॉर्टेंट था कल का video, तो प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। एंड कुछ वो हमें डेटा अभी मेरे कंसोल पे, तो ये जो कंसोल का डेटा है मैं कैसे यहाँ पे इस तरीके से इतना ब्यूटीफुल तरीके से दिखा सकता हूँ वो आज हम इस video में करना है। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आपका वेबसाइट दिखने में अच्छा नहीं है तो गाइस फिर कोई वहाँ पे आना पसंद नहीं करेगा। तो आज का video बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी CSS, जितने भी यूजर इंटरफेसेस के पेजेस है सब आज हम क्रिएट करेंगे, तो देख लीजिएगा गाइस। आई मीन ऐसा हमें बनाना है, फिलहाल हमारा दिख कुछ ऐसा रहा है एंड डेटा हमें ऑलरेडी मिल चुका है। तो देखा जाए तो आज के दिन में हम complete H T M L C S S के साथ खेलने वाले हैं एंड थोड़ा बहुत जावास्क्रिप्ट एंड रिएक्ट का जो कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, लूप चलाना एंड ऑल, वो देखने वाले हैं। तो मैं गाइस ये चाहूँगा प्लीज़ आप video को पॉज कीजिए एंड आप खुद से ट्राई कीजिए कि वंस ये डेटा अगर आपको कंसोल पे मिल गया तो उसको आप इस तरीके का लुक कैसे दे सकते हो। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ? ये अब आपको खुद से करना है भाई, एटलीस्ट इतना तो करो। आई होप गाइस आप एटलीस्ट ट्राई किया आपने, तो देख लीजिए। तो ये कल का video था, प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। इंस्टेंस क्रिएट की हमने मेथड बनाया GET POST एंड यहाँ पे हमने डेटा GET कर रहे थे। तो सबसे पहली बात तो कभी भी आप ऐप के साथ खेलते हो, कभी भी ऐप में डायरेक्टली अपना पूरा काम मत ऐड करो, ठीक है। फर्स्ट रूल यही है कि जितना आप नीट एंड क्लीन रख सकते हो उतना रखिए। React is all about your component, कितना भी बनाओ ना कंपोनेंट, कोई मना थोड़ी कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, सोर्स फोल्डर पे मैं जाऊँगा, देन एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा कंपोनेंट्स। उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा POST, POST, लास्ट में एक एक्स्ट्रा एस ऐड कर दिया डॉट जे एस एक्स, ठीक है। अब uh, ये जो पर्टिकुलर कोड है इसको मैं यहाँ से हटा के इसमें मैं रखूँगा POST डॉट जे एस एक्स में। सो उससे पहले let's go with export const. I know आप लोगों को थोड़ा सा छोटा लग रहा है बट डोंट वरी, अभी मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा एंड मैंने ये ऐड कर दी इस तरीके से, ये तो ऊपर जाएगा, ठीक है। एंड बाय द वे इसकी भी कोई मुझे नीड नहीं है एंड या आई गेस या ठीक है। ये जो GET POST है इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, वो भी हो गया। एंड यूज इफेक्ट एंड कोई भी POST या कोई भी कंपोनेंट आप क्रिएट करते हो, we need to return something, right? We need to return, so H one hello post page, ठीक है। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ। अब इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरा ये जो POST था उसको मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो हमने कुछ तो मिस्टेक ये कर दी कि <laughs> हमने एंटायर ऐप कंपोनेंट को ही उड़ा दिया यहाँ पे, तो मैं उसको ऐड कर देता हूँ एंड एक मुझे नीड नहीं है, ठीक है ना, एवरीथिंग इज़ फाइन। इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, इसके भी मुझे कोई नीड नहीं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं अगर यहाँ चलूँगा इस जगह पे, ऑल राइट, ओके वो भैया, तो guys hello post page and data आ गया। बट एटलीस्ट अब मेरा जो ऐप डॉट जेएसएक्स फाइल है कितना नीट एंड क्लीन लग रहा है। एंड साथ ही साथ अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो ये भी मेरा अब अच्छा लग रहा है, है ना, दोनों अलग अलग सेपरेट हो गए, right. Do not repeat yourself या सेपरेशन जो भी हो, तो वो मेरा काम तो हो गया एटलीस्ट। अब ये जो मेरा POST है ना, मुझे सिर्फ POST नहीं चाहिए होगा, आई हैव वन एक्स्ट्रा, मैं आपको बताना चाहता हूँ सेक्शन ओवर हियर, क्योंकि मुझे उन सबको ना एकदम सेंटर में रखना है, ठीक है, इस तरीके से। एंड ये कॉमा ना, ये जो सेमी कॉलम आपको दिख रहा है वो आप हटा दीजिए, क्योंकि फिर वो अच्छा नहीं लगता। मैं आपको बताता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। पहली बात तो ये जो, ये जो सेमी कॉलम एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है एंड आप जो इग्नोर कर देते हो वो मत किया करो। एलिमेंट्स पे मैं जाऊँगा, head not body, we have this div section and या सी, ये जो मैं बोला देख रहे हो आप यहाँ पे ये कोड है। एंड देखो ये हेलो पेज एंड एक कॉमा, ये देखो ना यहाँ पे इस जगह पे एक सेमी कॉलम एक्स्ट्रा आ गया यहाँ पे, तो वो सेमी कॉलम वहाँ से आया हुआ है, समझे आप। तो इसको आप हटा दीजिए, ठीक है। मैं POST पे चलता हूँ। POST पे ऑलरेडी ये जो रेस्पॉन्स है, रेस्पॉन्स डॉट डेटा, मुझे डेटा तो आ गया। अब मुझे इसको लूप चला के वन बाय वन दिखाना है। अब हम डायरेक्टली दिखा तो नहीं सकते, मैं directly response dot data dot map use नहीं कर सकता, क्योंकि रिएक्ट में गाइस अगर आपको डेटा के साथ खेलना हो तो we need to always use an state. अब वो आप चाहे तो यूज रिड्यूसर यूज़ करो या तो चाहे तो जो भी आपके मन हो करो, बट फॉर our सेक ये ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। तो डेटा नहीं, POST लिख देता हूँ मैं, POST है ना, set post and I guess guys दोनों का नाम सेम ना हो जाए। ये एक काम करता हूँ, डेटा ही कर देता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। Set data and D capital रख दीजिए and we need to go with the use state hook and हमें एरे मिल रहा होता है, एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट, तो एक एम्प्टी एरे आप रख दीजिए इनिशियल वैल्यू, ठीक है, दिस इज इट। तो ये जब आपको डेटा मिलता है तो सेट डेटा पे आइए एंड यहाँ पे ये जो आपका रेस्पॉन्स डॉट जो डेटा है वो ऐड कर दीजिए। अब एक चीज़ आप नोटिस करना, जब आप कंसोल पे आते हो, जब हमें डेटा मिलता है या डेटा मिल रहा है कोई <laughs> चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें डेटा ऑलरेडी मिल रहा है, right. So let's go over here, return पे हम चलते हैं, ठीक है। इस पे मैं हटा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो let's go with section and इसको मैंने सेक्शन POST करके कुछ तो भी नाम दिया हुआ है। So we have a section and then post, don't worry C S S अभी मैं इस पर अप्लाइड करूँगा, ठीक है। अब उसके अंदर मैं एक यू एल ले रहा हूँ, यू एल के अंदर मैं इस तरीके से अपना जो लूप है वो चलाऊंगा, क्योंकि रूल ये बोलते हैं कि जब भी आप मैप मेथड के थ्रू कुछ भी क्रिएट कर रहे हो तो आप अगर यू एल के अंदर रख के उसको सबको एक एल आई की मदद से वन बाय वन GET करते तो बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि एल आई का काम ही है ना लिस्ट, वो सब सारे क्या एक लिस्ट ही तो है, राइट। सो यहाँ पे आपका वो जो डेटा Dot we have a map method, ठीक है, वन बाय वन दिखाना है। एंड यार दिस इज इट। एंड जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो तो गाइस हमें, अ, चार, अ, आर्गूमेंट्स मिलता है, जिसमें से, अ, जो भी हो हम पहला वाला जो करंट एलिमेंट है वो ले रहे हैं, मतलब वन बाय वन एक एक डेटा हमें मिलेगा। अब ये जो एक एक डेटा हमें मिलेगा उनको वन बाय वन हमें दिखाना है, right. So let's go with return and इस तरीके से चलते हैं एंड यहाँ पे एल आई के साथ हम चलते हैं। तो जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो तो ये आपको की तो बोलेगा ही बोलेगा। तो आपका ये जो करंट एलिमेंट है डॉट, अब एक चीज़ हम ये देख लेते हैं कि जब हम इसका यूज़ कर रहे हैं तो हमें कुछ मिलता है एरे यहाँ पे, ऑलराइट, ठीक है। ये देखो हमें यूज़र आईडी, एक सेकेंड एक काम करते हैं, मुझे ये देखना है कि हाँ परफेक्ट सी देखो यूज़र आईडी अगर आप चाह रहे थे यूनिक हो, होगा बोल के, बट वो तो है नहीं क्योंकि यूज़र आईडी इसका भी वन है इसका भी वन है, बट हाँ आईडी करके जो है इसका वन है इसका टू है। तो मैं एक काम कर सकता हूँ ना, so current element dot I D, और else what I can do, मैं डायरेक्टली यहाँ पे डिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ जिसमें const we have this ID, we have a body and then we are getting a title, so we have this current element इस तरीके से। तो अब मुझे इसकी नीड नहीं पड़ेगी, ठीक है। इस एल आई के अंदर मैं चलूँगा। अब आप ध्यान से अगर देखोगे तो एल आई, ये आपका एक कंप्लीट एल आई है, हाँ बाय द वे ये आपका एक एल आई है, पहला एल आई, जिसमें अगर आप देखोगे तो एक नंबर मिल रहा है and by the way by default मिल ही जाता है वो। दूसरा आपका ये जो पर्टिकुलर पोर्शन दिख रहा है ये आपका एक टाइटल है, ठीक है। एंड आई थिंक इसको मुझे जूम करना चाहिए था, हाँ ठीक है। सो आई गेस अब ये ज़्यादा सही है। So this is your title and, uh, this is your body and उसके बाद we have total two buttons, title body and two button. Simple है, या तो आप एच वन लो, बट वो लेके भी क्या करेंगे, हेडिंग तो कुछ है नहीं यहाँ पे, तो दोनों को पैराग्राफ पैराग्राफ बटन बटन खत्म, बाकी तो सी एस एस ही है, ठीक है। So let's go over here paragraph and, uh, let's go, uh, with the title paragraph, let's go with, uh, body, then we have a button, uh, let's go with, uh, पहला आई गेस इट्स एडिट, दूसरा button I guess it's not edit it's a delete, कुछ ऐसा है, राइट। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, ध्यान से देखना, बस मैंने उतना किया एंड बूम गाइस सी, ये देखिए जस्ट लुक एट दिस, हो गया ना मेरा काम, तो हो गया। मुझे मेरा जो डेटा था वो तो आ ही गया ना, ये देखो ना, ये देखो पहला डेटा, दूसरा डेटा, तीसरा डेटा, चौथा डेटा, तो डेटा मुझे आ गया होगा। अब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, अब खाली मुझे सी एस एस यहाँ पे यूज़ करना है। So by the way guys मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा एंड दैट इज़ कि मेरे पास, ओके मुझे देखना है कुछ class, all right, oh my god कोई क्लास था ही नहीं बाय द वे, मुझे लगा बहुत सारे क्लासेस होंगे तो देखा कोई क्लास है ही नहीं, बट हाँ यहाँ पे मैंने वहाँ पे टाइटल करके लिखा हुआ था एंड यहाँ मैंने यहाँ पे आई गेस बॉडी कर देता हूँ, वहाँ पे मैंने पता नहीं न्यूज़ क्यों रखा हुआ है, बट मैंने बॉडी कर दिया।
ठीक है, ऑलराइट। अब मुझे यहाँ पे app dot C S S पे चलना है एंड मेरे पास app dot C S S का ऑलरेडी कोड पड़ा हुआ है। तो ये सब कुछ मैंने आ, खुद ही किया है ये, ठीक है। सो आप देख सकते हो मैंने कुछ नहीं किया, एक बॉडी, एक सिंपल ये मैं ज़माने से करता आ रहा हूँ। फॉन्ट फैमिली मैंने अर्बनिस्ट लिए क्योंकि मेरे को सही लगा ये। And paragraph, anchor tag, L I input इस तरीके से। एंड मैं ये अभी इसलिए दिखा रहा हूँ, मेरे, मेरे को कमेंट आया था एटलीस्ट आप सोर्स कोड दिखा दो, हम पॉज कर लेंगे और खुद से लिख लेंगे, जो कि अच्छी बात है। तो दिस इज़ अ बटन, तो बटन तो आप अपनी मर्जी से जैसा हो बना सकते हो। दिस इज़ बटन, जब आप हवर करोगे ये हमारा होगा main section, with hundred percent height auto. And ये कोड से होगा ये कि सभी के सभी डेटा जो है एकदम सेंटर में आ जाएंगे। ये हमारा मेन है, हाँ। अगर आपको याद हो तो here we have a main section है, देखो मेन सेक्शन, उसके अंदर POST है जिसके अंदर हम हमारा सारा कोड कर रहे हैं। देन उसके बाद आ जाता है सेक्शन फॉर्म, जो कि अब तक हमने क्रिएट नहीं किए, जब हम क्रिएट करने जाएंगे तब ये बनाएंगे, बट फिलहाल आपको टेंशन नहीं लेना है। एंड रही बात सेक्शन POST, ये वाली इसकी बात हो रही है, देखो सेक्शन POST, ठीक है, देखो सो विड्थ नाइन्टी परसेंट दिए ताकि पूरा नहीं दी है। आ, हमारा जो ऑर्डर लिस्ट है, okay so it's a order list, मैंने यहाँ पे यूएल किया है तो इसको मैं ऑर्डर लिस्ट कर देता हूँ, ठीक है। डेट्स वाई आपको वन टू थ्री मिल रहा था वहाँ पे। आ, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने ग्रिड लिया और वो जो तीन डब्बों मुझे मिल रहे हैं, मुझे जो ये तीन डब्बा मिल रहा है क्यों मिल रहा है, because of this code grid template columns. And by the way अगर आपको थोड़ा सा ये ऊपर से जा रहा है, डोंट वरी, ये होता है, सबके साथ होता है, बट uh, मैं हूँ ना, देखो ना यहाँ पे आप देख सकते हो सी एस एस ग्यारह घंटे का पूरा खतरा है एंड पूरा एक वेबसाइट बनाया मैंने सिर्फ छः घंटे में। तो गाइस इनको ज़रूर चेकआउट कीजिएगा and at least flex box and then जो ग्रिड वाला पोर्शन आएगा उसको आप देख सकते हो, आपको मज़ा आ जाएगा। इससे बेटर कहीं नहीं मिलेगा, H T M L, C S S, JavaScript सब यहाँ पे ऑलरेडी है, ठीक है। एंड गैप दिया ताकि उनके बीच में गैप आ जाए। एल आई को मैंने कुछ इस तरीके से करके रखा हुआ है। बटन डिलीट रेड कलर चाहिए ना, बाकी सब तो ग्रीन है ऊपर, तो ये बटन डिलीट, इसलिए अगर आपको याद हो तो मैंने यहाँ पे क्लास बटन डिलीट रखा है। बाकी तो मैंने सिर्फ तीन ही तो क्लास यूज़ की, एक मेन सेक्शन, दूसरा सेक्शन POST, तीसरा बटन डिलीट, और सिर्फ इतने से ही। और हार्डली क्या ही ये लिखा है मैंने, हल्का से ये तो मीडिया क्वेरी ताकि रिस्पॉन्स देखो ना, सिर्फ 130 ऑफ लाइन ऑफ कोड में आपका ये पूरा फुली रेस्पॉन्सिव भी बन के रेडी है एंड दिखने में भी इतना प्यारा और सुंदर लग रहा है। तो ये है ना कितना ऑसम वाली बात, ठीक है। तो अब मैं अगर यहाँ पे चलूँगा, रिफ्रेश करने से कुछ नहीं होगा क्योंकि ये अभी तक आपने ऐड नहीं किया है। तो मैं यहाँ पे चलूँगा, const, what I will do, sorry मैं कॉन्स्ट क्यों लिख रहा हूँ, we need to import, right, import forward slash, एक सेकेंड ये हम कहाँ पे आ गए, फॉरवर्ड स्लैश POST, dot dot forward slash या we have app dot C S S, ठीक है, इस तरीके से। सो इतना मैंने की एंड बूम गाइस, सी ये देखिए हो गया। आप देख रहे हो जस्ट उतना सा मैंने सी एस एस लिखते ही मेरा जो कोड था वैसे से कुछ ऐसा हो गया। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। सो या दिस इज इट, आज इस video के लिए इतना ही। एंड ये सब हवर इफेक्ट हो रहा है बहुत प्यारे तरीके से, बहुत ऑसम तरीके से। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस video के लिए इतना ही। होप video बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है, आप ये मेरा सोर्स कोड भी चेकआउट कर सकते हो। एंड कल हम देखेंगे कि अगर user Thapa read read added या POST एडेड कुछ भी अगर मैं ऐड करता हूँ तो ये जो डेटा है वो कैसे ऐड हो रहा है, वो भी हमारे एपीआई के डेटा में। ये आपने देखा नहीं तो अपना भी नहीं, ओरिजिनल एपीआई के डेटा में कैसे ऐड हो रहा है ये, तो वो कल के video में मैं आपको बताऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस ये, मतलब डबल डबल डेटा को लेके ऐड करवाना, ठीक है। तो ये हमारा वेबसाइट है राइट, जहाँ पे हम इतना ऑसम चीज़ें देख रहे हैं। एंड अभी तक हमने कुछ इतना बना भी ली है, जिसमें से हमने GET मेथड जो था वो कंप्लीट कर ली है। आज मुझे दिखाना है आपको DELETE वाला मेथड। मैंने कल के video में कहा था हम POST मेथड देखेंगे कि हम कैसे ऐड कर सकते हैं, बट थोड़ा सा इंतजार कीजिए, DELETE वाला थोड़ा ईजी है, मैंने सोचा वो आपको जल्दी से बता देता हूँ एंड आई होप वो आप भी कर सकते हो। जैसे ये मेरा एक एग्जाम्पल है, देखो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो ये टाइटल थोड़ा सा बड़ा है, ये बच्चा वाला टाइटल थोड़ा छोटा है, ये थोड़ा सा बड़ा है। तो अगर इसको मैं DELETE करूँगा तो एटलीस्ट आपको पता चलेगा कि कुछ DELETE हुआ है, क्योंकि पता नहीं चलता, सभी दिखने में तो एक जैसे लग रहे हैं, है कि नहीं। तो मैं अगर इस पे DELETE पे क्लिक करता हूँ एंड एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड करने से पहले मैं जल्दी से मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने कंपोनेंट वाले पे एंड POST पे हम चलते हैं। So here we have this data, इतने सारा है ना, तो यहाँ पे भी डेटा मुझे मिल रहा है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ रियल टाइम डेटा है, ठीक है। अब ये जो सेकंड वाला है इसको मैं DELETE पे क्लिक करता हूँ तो विद इन अ सेकेंड DELETE हो गया एंड यहाँ पे भी देखो अपडेट हुआ। तो अगर मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, सो नाउ हमें टोटल हंड्रेड POST मिल रहे थे, बट सी अब मुझे 99 मिल रहा है। एंड जो कल के video में मैंने आपको ऐड करके बताया था, ये देखो डेटा यहाँ पे देख रहे हो 101 टाइटल था, अभी भी उधर ही पड़ा हुआ है। ये है ना कितना मज़ेदार कि वाह, अपना खुद का एपीआई को मैं अपने वेबसाइट से अपडेट कर रहा हूँ, समझ रहे हो। ये बहुत आप गाइस रियल जब आप ई कॉमर्स वेबसाइट के साथ काम करते हो, टक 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 आप समझ रहे हो, एपीआई में जाने की नीड ही नहीं, आपने अपना एक एडमिन डैशबोर्ड बना लिया, वहाँ पे डेटा ऐड करो, एंटर, आपका एपीआई में ऐड हो गया। पूरी दुनिया जो भी एपीआई यूज़ करे उनको वो नया प्रोडक्ट वहाँ दिख जाएगा। इस तरीके से आप इमेजिन करोगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कैसे हुआ, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए। इतने सारे एप्लीकेशंस थे हमारे पास, फिलहाल के लिए अभी सोचो कि सिर्फ तीन POST है, ठीक है। फिलहाल के लिए let's imagine we have only total three post and out of three हमें कोई एक DELETE करना है। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें मालूम है एंड that is, जब भी हम कभी भी लूप चलाते हैं using map, no matter what, हमें एक की पास करना पड़ता है। एंड उस की का मतलब होता ही ये है कि ये जो एक पर्टिकुलर POST है, मतलब ये हमारा एक एक इंडिविजुअली जो POST है वो सब एक दूसरे से क्या होंगे, यूनिक होंगे, ताकि इन फ्यूचर अगर हमें कभी पता लगाना पड़े कि ये पर्टिकुलर POST किसके लिए है तो हमें पता चल जाए। So that's why we have one unique value that is ID. तो सिंपल है ना, लॉजिक चला, मैंने क्यों इतना लंबा खींचा इसको, इसलिए ये बताने के लिए कि अगर आपके पास सिर्फ तीन डेटा है, उस तीन डेटा का आईडी ऑब्वियसली यहाँ पे आप देख सकते हो one two and three. Let's say मैंने ये जो मेरा सेकंड वाला है इसको मैंने कर दी DELETE, मैंने क्या कर दी, सेकंड वाला DELETE. तो आपको कैसे पता चलेगा कि सेकंड वाला DELETE हुआ? आप ऑब्वियसली ये चेक करोगे ना कि जब भी किसी ने इस DELETE वाले बटन पे किया होगा क्लिक, इस बटन पे, तो उसका आईडी जब भी हम क्लिक करेंगे ना तो हम एक आईडी पास कर सकते हैं। एंड बाय डिफॉल्ट मैंने सेकंड को क्लिक किया तो मैंने सेकंड वाला आईडी पास कर दिया। अब ये तीनों के तीनों डेटा तो आपके पास पड़े थे वन टू एंड थ्री, ठीक है। अब आपने क्या किया, आपने इस वाले DELETE बटन को क्लिक की एंड उसमें आपने जो इसका एक्चुअल आईडी नंबर था वो आपने पास कर दी टू। तो ये डेटा था आपके पास, आपने टू पास कर दी। तो बस आपको ये चेक करना है क्या वन और टू इक्वल है, नहीं है, तो मतलब ये बच गया भाई, ये बच गया। क्या टू और टू इक्वल है, अरे ये तो इक्वल हो गया, इसको हटाओ। क्या थ्री और टू इक्वल है, नहीं, तो ये भी बच गया। तो इस तरीके से गाइस हम वन बाय वन कंपेयर करेंगे। तो फंडा यही है। अब इसको हम कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना, बहुत ईजी है। So this is our button जहां पे हम DELETE कर रहे हैं। तो जब भी कोई इस बटन पे करेगा DELETE, तो जब भी कोई इस बटन पे करेगा delete, I mean click basically, तो ऑन क्लिक इवेंट हमारे पास है ऑलरेडी। एंड यहाँ पे आप कोई भी फंक्शन पास कर सकते हो। I know आपको दिख नहीं रहा है वो, ठीक है, अब, अब आपको क्लियर दिखेगा, ठीक है। तो जब आप ऑन क्लिक पे कोई भी फंक्शन पास करोगे एंड उसके अंदर अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा आर्गूमेंट पास करना है, देन हम डायरेक्टली हैंडल DELETE POST मैं ये नहीं कर सकता, ये इन्फिनिट लूप चला जाएगा, क्योंकि चला जाएगा बस, ठीक है। वो मैंने अपने रिएक्ट कोर्स में बताया, आप चेकआउट कर लीजिएगा। बट आपको यहाँ पे fat arrow function and then अब आप इस तरीके से ये जो आईडी है ये यहाँ पे पास कर दीजिए। तो इससे हुआ ये कि अब जब भी आप इस बटन पे क्लिक करोगे तो मुझे आईडी तो मिल गई। मैंने यहाँ पे वही बताया था ना, जब आप इस पे क्लिक करते हो तो इसका आईडी आपको मिल जाता है एंड आपके पास वन टू एंड थ्री ऑलरेडी है। तो बस आपको कंपेयर करना है इस वैल्यू को इन तीनों से, जिससे मैच हो गया उसको हटा दो, फंडा यही है, ठीक है। तो इस पर मैं कॉपी करता हूँ फंक्शन टू DELETE, ठीक है, POST, ऑलराइट। तो अब एक चीज़ ध्यान में रखना, मैं आपको अब एक चीज़ दिखाने वाला हूँ एंड तब आपको यकीन आ जाएगा कि क्यों ये सीरीज ऑसम है। अब अभी तक मैं ये जो कर रहा हूँ, ये करने से पता क्या होगा, बताओ क्या हो सकता है? इससे होगा ये कि मेरे ये जो डेटा है ना सिर्फ यहाँ पे DELETE होगा, बट हम तो एक्चुअल एपीआई के साथ काम कर रहे हैं।
समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ? यहाँ पे हम एक्चुअल एपीआई के साथ काम कर रहे हैं। ये देखो पूरा इतना सौ के सौ डेटा है यहाँ पे मेरे पास। तो अगर आप यहाँ पे DELETE कर भी दोगे ना तो एपीआई को घंटा कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, इनको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने ऐसा कुछ नहीं किया। और हम हर बार यही करते हैं, हम हर बार आपको मालूम है कि फिल्टर मेथड लगाना है, DELETE कर देना है, बट वो नहीं होगा अब यहाँ पे, क्योंकि आप एपीआई के साथ काम कर रहे हो, आपको एक्चुअल एपीआई में जाके डेटा DELETE करवाना पड़ेगा एंड तब जाके आपको यहाँ पे DELETE करना है। आप सिर्फ यहाँ का डेटा DELETE करके खुश मत होइए, क्योंकि एपीआई में तो कुछ हुआ ही नहीं। द मोमेंट मैं रिफ्रेश करूँगा वो डेटा वापस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको एपीआई का डेटा DELETE करना है एंड वो सक्सेसफुल हुआ तो उसके बेस पे इसको DELETE करना है, वो बेसिकली अपने आप ही हो जाएगा फिर तो। देखो कैसे, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक सब सही है। अब आपको वापस यहाँ पे आना पड़ेगा, कहाँ पे, POST एपीआई आपके इंस्टेंस वाले पे। जैसे हमने आ, डेटा को GET करने के लिए हमने ये फंक्शन बनाई, वैसे ही DELETE करने के लिए भी अब हमें मेथड क्रिएट, फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा गाइस। जी हाँ, ध्यान से देखो, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट GET नहीं, DELETE POST इस तरीके से। अब यहाँ पे वी नीड टू रिटर्न आपका इंस्टेंस डॉट। अब यहाँ पे कुछ भी डेटा अगर आपको DELETE करना हो एपीआई में, ठीक है, तो हमारे पास कौन सा एचटीटीपी मेथड है उसके लिए? Yes you are correct, so it's a delete method. आप देख सकते हो DELETE मेथड। एंड यहाँ पे अब आपको क्या चाहिए DELETE करने के लिए गाइस, आपको क्या चाहिए होगा बताइए? ऑब्वियसली ये नो मैटर व्हाट POST तो आपको लगेगा, ठीक है, क्योंकि डेटा पा रहे तो POST, एंड जब DELETE की बात आती है तो लगेगा ही लगेगा। लेकिन इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश डॉलर एंड यहाँ पे हम एक आईडी पास करने वाले हैं। अब ऑब्वियसली मैं इस तरीके से लिख नहीं सकता, इसको मुझे कुछ ऐसा करना पड़ेगा। अब ये मैंने आईडी इसलिए पास की क्योंकि वो आईडी मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि मुझे मिलेगा जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करने वाला है। आप देख रहे हो कि किस तरीके से ये चल रहा है। एंड ये मैं अब ये क्यों किया ये तो आपको कल के दिन पता चल गया था। बाय डिफ़ॉल्ट ये आप ऐसा है कि ये एपीआई यहाँ पे है, जब भी कोई आप DELETE POST को कॉल करेगा तो इंस्टेंस के पास उसका बेस यूआरएल ऑलरेडी है एंड मैंने एक्स्ट्रा ये भी ऐड कर दिया, तो कुछ ऐसा हो जाएगा मेरा कंप्लीट POST एंड देन ये मुझे जिसको DELETE करना है उसका आईडी मैं पास कर रहा हूँ। फंडा ये रहता है। एंड अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड मेरे को भी फर्स्ट टाइम ये हुआ था कि हमने ये आईडी क्यों पास की, क्या आईडी के बदले में कुछ और पास नहीं कर सकता था? एंड पास किया तो किया, मैं ये इस तरीके से क्यों कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट आईडी भी तो लिख सकता था। तो गाइस वो हम नहीं कर सकते। अगर डायरेक्ट आईडी आप लिख रहे हो इसका मतलब तो डिफ़ॉल्ट, एपीआई का अपना जो भी है वो डिफ़ॉल्ट हो गया ना, लेकिन हमें यहाँ पे DELETE करना है। एंड वो जो DELETE है वो एपीआई के पास कोई पावर नहीं, हमारे पास पावर है कि जो 100 POST मुझे मिले हैं उन 100 में से किस POST को मैं DELETE करना चाहता हूँ। एंड मैं एट ए टाइम तो एक ही DELETE करूँगा, है ना। तो जिसको भी मैंने DELETE की उसका आईडी तो हमारे पास है ही, सबका यूनिक आईडी रहता ही रहता है, तो वो है वो एक्चुअल आईडी, तो वो तो dynamic होगा। सो दैट्स वाई वो आईडी मैं पहले GET कर रहा हूँ। जब भी कोई फंक्शन को कॉल करेगा ना तो वो आईडी हमें मिल रहा होता है, डोंट वरी। तो ये वाला जो आईडी हमें मिल रहा है वो मैंने यहाँ पे पास कर दी है। एंड हम एपीआई को ये बोल रहे हैं कि भाई हमें अब DELETE करना है इस पर्टिकुलर आईडी वाले POST को। इसका फंडा मतलब ये है। एंड आपको और मैं दिखाना चाहता हूँ, मैं भले ही टाइम थोड़ा लग जाए गाइस, लेकिन मुझे मालूम है आप जिसको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है उनको बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि हम इतना इन डेप्थ में जा रहे हैं। जिनको आइडिया उनको लग रहा होगा यार बहुत पका रहा है ये, बट रियलिटी ये है कि आपको फर्स्ट टाइम तो समझना ज़रूरी है। तो मैं वापस जेसन पे चलूँगा, देखना है ध्यान से। Here we have this route, ठीक है, ऑल राइट परफेक्ट। सी ये देखो GET के लिए ये था, ठीक है, POST के लिए ये है, PUT के लिए ये है, पैच के लिए ये है। लेकिन मैं फिर से थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा क्योंकि वो वहाँ चला गया। एंड परफेक्ट, सी ध्यान से देखिए, DELETE, DELETE के लिए forward slash post and forward slash one है। तो ये जो वन आपको दिखाई दे रहा है ना, वो बेसिकली पहला आईडी है, पहला POST, वो DELETE हो जाएगा। लेकिन मैंने सपोज 48 वाले को क्लिक की तो भाई मुझे 48 कैसे पता चलेगा, तो इसलिए वो हमने आईडी पास की। एंड इन्होंने बोला भी है, एंड डोंट वरी, हर एक एपीआई में डॉक्यूमेंटेशन में आप अगर जाओगे तो आपको पता चल जाएगा वो कैसे काम करता है, ठीक है। And don't worry, at the end में मैं आपको ये बताऊंगा, एक रूल है जो आप अगर आप फॉलो करोगे तो ईजी हो जाए। जब भी आप DELETE करोगे एक आईडी पास करना ही पड़ता है। ऑलराइट, ठीक है। अब ये जो DELETE POST है कॉपी करूँगा, ऐप पे आता हूँ, सॉरी POST पे आता हूँ मैं, ये जो पर्टिकुलर इसके अंदर आऊँगा। देखो नो मैटर व्हाट, जब भी आप प्रॉमिस के आई मीन एपीआई के साथ खेलते हो, चाहे वो फैच हो या चाहे आप Axios की मदद से, वो प्रॉमिस रिटर्न करता है, राइट। तो ये तो हमें मालूम ही है। तो अब ऑब्वियसली DELETE POST जो है एंटर हिट कर रहा हूँ इस तरीके से। अब याद है जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा हम आईडी पास कर रहे हैं, तो copy ID paste and ID, this is it. ये देखो ना, DELETE POST आईडी हो गया ना मेरा काम। यही तो मैं यहाँ पे डिफाइन किया है मैंने, ये देखो ना, ये देखो DELETE POST में ये जो आईडी था वो मुझे इस तरीके से मिल रहा था। तो मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। मतलब अब ये है कि मैंने रिक्वेस्ट कर दी है मेरे एपीआई को, ये बोल के सुनिए मैंने आ, एक आईडी आपको दी है, प्लीज़ आप उस POST को DELETE कर दीजिए। तो अब मुझे वो ना यहाँ पे एसिंक नहीं, सॉरी अवेट लिखना पड़ेगा इस तरीके से। तो अब अगर एक सेकेंड, ये जो कंसोल है वो मैं दिखा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है, मेरा काम हो गया। इतना कोड अगर आप लिखते हो ना, ये बेसिकली ये लाइन एंड इतना अगर आप कर देते हो तो आपका एपीआई से वो डेटा डिलीट हो चुका है, ठीक है। बस इतना सिंपल। देखना अभी यहाँ पे inspect, we have network tab, इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ। सपोज, uh, देखो, हाँ, इसको मैं क्लीन कर देता हूँ। मैं ये जो सेकंड वाले को मैं डिलीट पे क्लिक कर रहा हूँ एंड बूम गाइस, सी ये देखो स्टेटस कोड 200 मुझे मिला, नेम यहाँ पे आप देख सकते हो 2 दिख रहा है। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिक्वेस्ट का मेथड क्या था, DELETE. आपने कभी इस तरीके से DELETE देखा? I mean always POST POST देखा होगा, बट अब हमारा रिक्वेस्ट का मेथड है DELETE, स्टेटस कोड है 200 ओके। एंड यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये देखिए जरा जरा, ये है इंपॉर्टेंट जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। ये देखो, ये तो आपका बेस यूआरएल हो गया यहाँ तक। उसके बाद ये जो आपको बॉटम के जो दो है, ये क्या है, POST फॉरवर्ड स्लैश टू, ये आपको POST में से जो सेकंड आईडी है उसको DELETE करना था एंड इसने वो DELETE भी कर दी। तब आप, आप रियलिटी में देखोगे, so now we have all right, फिलहाल देखो DELETE हो चुका है बट यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पे अभी तक हमने किया नहीं, बट वो DELETE हो गया। प्रीव्यू में कुछ नहीं है, रेस्पॉन्स कुछ नहीं है, इनिशिएटर कुछ नहीं है, बट हमारा ये काम हो गया, ठीक है। अब आ, मैं यहाँ पे लेके चलूँगा रेस्पॉन्स डॉट ऑल राइट, ठीक है, रेस्पॉन्स तो आपको पता चल ही चुका है। So guys if response dot status आप लिख दीजिए is triple equal to two hundred. And by the way ये जो भी आप कर रहे हो इसको एक ट्राई कैच के अंदर आप रख दो यार, है ना। एंड अब हम ये हज़ार बार तो कर ही चुके हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको इतना बताना कि आई मीन बताने की जरूरत है कि मैंने क्यों किया सडनली, या दिस इज इट, इस तरीके से, है ना, परफेक्ट, ठीक है। इसको भी कुछ तो गड़बड़ हो रहा है यहाँ पे, ट्राई या परफेक्ट, इसके कारण या सी सब सेट है अब, ठीक है। तो अब अगर ये एकदम सही है तब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अब बस मुझे क्या करना है, मेरा डेटा जो होगा उसकी मदद से मुझे बस एक लूप चलाना है। So now guys make new updated post will be equal to, कुछ मुझे सिंपल वो लूप चलाना है, क्या, मेरा data. So data dot map, ठीक है, एंड सॉरी नॉट मैप। अब अगर कोई भी डेटा को अगर आपको हटाना हो तो हम फिल्टर यूज करेंगे, मैप नहीं। सो इट्स अ फिल्टर, ठीक है। एंड फिल्टर एंड मैप का अगर आप देखोगे तो जो आर्गूमेंट हम पास करना है एंड देन जो सिंटेक्स है काइंड ऑफ सिमिलर ही है। So filter we have a current, let's go with the post return. तो मुझे क्या करना है, करंट POST की जो आईडी है अगर वो मैच करता है मेरे आईडी से तो रिटर्न कर दो। तो अगर आप ये <laughs> तो अगर आप ये करोगे, ठीक है, एंड अगर सेट डेटा में अब जो भी आपको डेटा मिला अगर वो ये न्यू अपडेटेड डेटा POST कर दोगे तो आपका काम तो हो गया।
राइट। हमारा काम तो हो गया। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश करता हूँ एंड सपोज सेकंड वाले पे मैं DELETE पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखा क्या हुआ, सारे डेटा चले गए, सिर्फ मुझे सेकंड वाला मिला। ये इसलिए हुआ क्योंकि अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि मैं फिल्टर कर रहा हूँ एंड ये बोल रहा हूँ कि जो भी आईडी यूजर ने क्लिक किया होगा उस आईडी से अगर वो मैच कर गया उसको आप रिटर्न कर दीजिए। तो उसने रिटर्न कर दी एंड ख़त्म। लेकिन इसका अपोजिट मुझे चाहिए कि जो आईडी यूजर ने क्लिक की है, आई मीन जिस POST को क्लिक की उसकी आईडी जिससे भी मैच हो उसको छोड़ के बाकी रिटर्न कर दीजिए, उसको छोड़ के मतलब वो DELETE हो गया। फंडा आप ऐसे समझ लो। तो not equal to the moment अगर आप ये करते हो तो यही है DELETE। आप ई कॉमर्स उठा लो, आप दुनिया का कोई भी प्रोजेक्ट उठा लो, फिल्टर करना हो तो हम यही करेंगे। सेकंड, अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ इंस्पेक्ट पे भी, नेटवर्क पे भी, इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, इन सबको हटाता हूँ एंड सेकंड वाले पे मैं क्लिक करता हूँ delete and within a few second boom guys, ये DELETE हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटस को 200, प्रीव्यू रेस्पॉन्स फिलहाल कुछ है नहीं, यहाँ पे हमें मतलब भी नहीं है, बट मेरा ये काम हो गया कंप्लीट। देखो वो DELETE हो गया, राइट। सो गाइस ये था ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड अगर आपको फर्दर ये जो पार्ट है यहाँ पे आप एक और चीज़ भी कर सकते थे इस तरीके से, इसको आप और further else fail to delete the post response की नीड, यहाँ पे रेस्पॉन्स नहीं है, रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस जो है आपको बता देता है क्या है, इस तरीके से। तो गाइस कैसा लगा ये आप, आपने ऑब्वियसली ये जो एक नया तरीका जो देखा ना, ये सच में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये मेक श्योर करेगा कि आप पहले तो जो एक्चुअल एपीआई है वहाँ पे डेटा DELETE कीजिए एंड उसके बेस पे जो रेस्पॉन्स आ रहा है उसके बेस पे ही आप अपना जो एक्चुअल यूजर इंटरफेस है वहाँ से डेटा DELETE कीजिए। तो मैंने कहा था ये जो सीरीज़ है बिल्कुल नया है एंड आपने ये तरीका नहीं देखा होगा। आप हर बार कब लाइक लोकल सिस्टम पे ही अपने एपीआई बना के खेलते हो, बट रियलिटी में कुछ इस तरीके से हो रहा होता है। हमें पहले एपीआई के बारे में सोचना होता है, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो हमारा जो ये DELETE मेथड था वो भी कंप्लीट हो गया एंड मज़ा आया आपको, राइट। तो गाइस अब हम फाइनली देखेंगे कि अब हमारा ये जो H T T P POST method है उसको हम कैसे टैकल करेंगे एंड बहुत कुछ आपको सीखने मिलने वाला है। स्पेशली गाइस कैसे हम अपना फंक्शन क्रिएट करेंगे H T T P POST वाला एंड then किस तरीके से हम डिस्प्ले करा सकते हैं हमारे यू आई पे, वो अब हम देखने वाले। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने देखा H T T P GET method, then हमने देखा DELETE मेथड। आज हमें देखना है POST मेथड क्या होता है इसका मतलब। So we have this our React full stack application जहाँ पे we have title and then post. So let's imagine title पे मैं लिख देता हूँ थापा, POST पे मैं लिख देता हूँ यूट्यूबर, ठीक है, एंड मैं ऐड पे क्लिक करूँगा। सो द मोमेंट मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं नेटवर्क पे भी जाना चाहूँगा एंड मैं रिफ्रेश सॉरी ऐड पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे ऐड मिला।
पेलोड में आप देख सकते हो कि मुझे बॉडी एंड टाइटल मिल रहा है। आपको जूम करके दिखाता हूँ वही अगर आप देखोगे तो देखो पेलोड में मुझे डेटा आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। वहीं अगर प्रीव्यू पे चलता हूँ तो प्रीव्यू पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। तो ये डेटा एक्चुअल में हम सिर्फ अपने एप्लीकेशन पे ऐड नहीं कर रहे, हम रियल जो एपीआई है वहाँ पे ऐड कर रहे हैं। अब मैं अगर एकदम बॉटम पे जाऊँगा सो बूम गाइस सी, अब आप देखो 101 पे अभी जस्ट मैंने जो ऐड किया था वो मुझे यहाँ पे मिल चुका है। एंड मैं अगर DELETE पे क्लिक करूँगा तो ये DELETE भी हो जाएगा। एंड ये एक्चुअल में मेरे एपीआई से DELETE होता है, बाय द वे यहाँ पे आप देख सकते हो एक्चुअल में ये हमारे एपीआई से DELETE हो रहा है। तो ये सीरीज जो अभी मैं पिछले तीन दिन से कर रहा हूँ, रिएक्ट वर्जन 19 तो ऑसम है ही, उसका रिएक्ट राउटर वर्जन 6.4 वो भी ऑसम है, क्योंकि दोनों अभी तक आए ही नहीं ऑफिशियली, कब आएंगे पता नहीं। बट ये जो पार्ट है इसमें हम Axios की मदद से एक्चुअल प्रोफेशनल कैसे काम करते हो दिखा रहा हूँ। पूरा मेथड देखो ना DELETE दिखा रहा, वरना ऑलवेज आपको गाइस क्या आता होगा पता नहीं, बट देख लीजिए, ठीक है। तो ये जो POST मेथड हम कैसे अप्लाई कर सकते हो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उससे पहले ये भी आपको जानना जरूरी कि जब आप POST मेथड के लिए अप्लाई करोगे तो रूट आपको देखना है एंड ध्यान देना है कि रूट क्या कहता है फॉर POST मेथड। ध्यान से देखिएगा गाइस, आप यहाँ पे here we have this POST method. Guys यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो POST मेथड है उस पर हमें एक पेलोड, एक डेटा पास करना पड़ता है जो कि आपका forward slash and then POST है, ठीक है। अब ये क्या चीज़ है मैं आपको बताता हूँ, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं चलता हूँ, so let's go with our project over here, ठीक है। ये अपना POST है। अब सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम अभी तक हमने इतना बना लिया है, लेकिन अब हमें डेटा ऐड करना है। तो डेटा ऐड करने के लिए मुझे ये तो चाहिए, मुझे एक फॉर्म लगेगा जिसमें एक इनपुट फील्ड हो, दूसरा इनपुट फील्ड हो और एक बटन हो। So let's create a form सबसे पहले। So this is a part जहाँ पे हमें डेटा दिखता है, ठीक। यहीं पर ही मैं एक और न्यू सेक्शन क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। All right, let's we have this section, perfect, ठीक है। इस सेक्शन पे अच्छा <laughs> मैं डायरेक्टली ये भी तो नहीं कर सकता। सो, एक अपना रिएक्ट फ्रेगमेंट ले लेते हैं, है ना। अब कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इसको ऊपर करना पड़ेगा, ठीक है। सो, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड फॉर्म में डायरेक्टली यहाँ पे नहीं बनाऊंगा, you know like मैं एक अलग कंपोनेंट बना रहा हूँ फॉर्म के लिए। सो इट्स अ फॉर्म या दिस इज इट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, हमारा ये जो सोर्स फोल्डर होगा उस पर अगर मैं आपको लेके चलूँ, so we have this component, उसके अंदर मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा फॉर्म डॉट जे एस एक्स। तो मैं यहाँ पे अपना फॉर्म क्रिएट करने वाला हूँ, ठीक है। अब ये जो मेरा फॉर्म है, इस फॉर्म पे मुझे कुछ डेटा है जो पास करना पड़ेगा। बताओ क्यों? क्योंकि जब भी मैं कुछ डेटा ऐड करूँगा उसको मुझे कहाँ पे ऐड करना होगा एक्चुअल में, ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे ऐड करना होगा मेरा जो अपडेटेड फंक्शन है सेट डेटा, एंड देन वो डेटा को मुझे देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि डेटा ही वो हमारा डेटा है, स्टेट वेरिएबल है जिसमें हमारा सारा डेटा है ना, हम मैप चला के उसको वन बाय वन दिखा रहे हैं। तो जब भी कोई यूज़र यहाँ पे डेटा ऐड करेगा तो उस पर्टिकुलर इनपुट फील्ड का जो भी डेटा होगा मुझे यहाँ पे अपडेट करना ही पड़ेगा। So that's the reason why मुझे data and then set data, इन दोनों को as a props form component में मुझे पास करना पड़ेगा। सो इट्स अ POST, नहीं सॉरी ये तो डेटा है, POST थोड़ी है, <laughs> ठीक है। सो आई होप गाइस आप समझ रही हो, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। So it's a data and then we have a set data, उसको भी मैं कर देता हूँ यहाँ पे सेट डेटा। तो ये जो सेट डेटा है बेसिकली कर्ली ब्रेसेस के अंदर they are the actual data, and ये जो डेटा मैंने लिखा है ये प्रॉप्स का नाम है। ये तो आप कुछ भी लिख दो, सेट थापा भी लिख सकते हो, डेटा के बदले थापा भी लिख सकते हो, ठीक है। अब ये जो फॉर्म कंपोनेंट है उसको मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। सो export form and या दिस इज इट, ठीक है। So let's go with return H one hello form, ठीक है। कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे मैं चलूँगा, यहाँ पे आके कंट्रोल स्पेस ऑटोमेटिक ऊपर वो इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। Let's check it out over here. मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो ओके या सी ओवर हियर इस जगह पे आई नो बहुत ही ज़्यादा छोटा लग रहा है ये, बट आई थिंक आप लोग को दिख रहा है हेलो फॉर्म ओवर हियर। मतलब वो जो कंपोनेंट था हमारा फॉर्म कंपोनेंट वो यहाँ पे ऐड हो गया, बट हेलो कंपोनेंट के बदले मुझे ये चीज़ चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ फॉर्म पे एंड सी एस एस तो हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं। सो गाइस मैं बताना चाहूँगा मेरे पास ऑलरेडी डेटा है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे हमारा ये जो फॉर्म कंपोनेंट था उसमें पहला label with our input field, दूसरा label with our input field and तीसरा वी हैव दिस बटन, ठीक है। सिर्फ इतना मैंने रखा है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ सो बूम गाइस सी, तो दिखने में तो ये अच्छा लेकिन वैसा नहीं दिखाई दे रहा जैसा हमें दिखना चाहिए था इस तरीके से। तो आ, हम फॉर्म पे चलेंगे, POST पे आइएगा। ये जो सेक्शन है यहाँ पे हमारे पास एक क्लास नेम होगा सेक्शन फॉर्म करके, ठीक है। आपको ये जो एक क्लास नेम है वो देना है ताकि उस पर भी मैंने कुछ स्टाइल ऐड करके रखा, अगर मैं दिखाता हूँ। सो ये देख सकते हो कुछ इस तरीके का स्टाइल मैंने देखे रखा हुआ है, ठीक है। ये देख लीजिए फॉर्म, डिस्प्ले फ्लैक्स गैप दी हुई है, ये मेरा इनपुट का डेटा। आप चाहो तो पॉज करके लिख सकते हो, पढ़ सकते हो एंड या इतना ही है। एंड बूम गाइस सी, ये देखो है ना कितना ज़्यादा ऑसम। ऑलराइट, इतना मेरा काम हो गया है। अब यूज़र जब भी यहाँ पे कुछ टाइप करेगा उसको मुझे GET करना है एंड मेरा जो एक्चुअल एपीआई है वहाँ पे मुझे POST करना है, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसको आप यहाँ पे हटाइए, let's go with our POST API, जहाँ पे हमने GET मेथड के लिए फंक्शन बनाया, DELETE मेथड के लिए हमने फंक्शन बनाया। Now we will create a function for our POST method, ठीक है, POST मेथड। तो देखो सेम ये एक्सपोर्ट कॉन्स्ट POST डेटा इस तरीके से fat arrow function and same यहाँ पे वो ये रिटर्न आपका जो इंस्टेंस है API dot we need to call the post method, यहाँ पे आपको रूट देना and that is your post and या this is your post. And एक और चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जब आप अपने एपीआई, जो हमारा एपीआई है वहाँ पे अगर आपको डेटा ऐड करना है तो एपीआई को बताना तो पड़ेगा ना कि कौन सा डेटा ऐड करना है, राइट। तो उसी के लिए मैं यहाँ पे चल के मैं डेटा या POST, आपकी मर्जी, आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। सो, uh, एक काम करते POST लिख देते हैं एंड मेक श्योर करना कि POST में एस है और जो मैं POST यहाँ पे लिख रहा हूँ उसमें एस नहीं है, एंड मैं कॉमा दूंगा एंड POST पास कर दूंगा। सो, हो क्या रहा है यहाँ पे, हो ये रहा है कि इस रूट को मैं कॉल कर रहा हूँ एंड ये वो POST है जो मुझे ऐड करना है। एंड इतना याद रखना, जब भी आप POST मेथड के साथ खेलते हो ये आपका कन्वेंशन है कि इस तरीके से आपको रूट कॉमा आपका जो पेलोड, आपका जो डेटा है वो पास करना पड़ता है, ठीक है। जैसे DELETE में हमने कुछ आईडी अलग से पास नहीं की, हमने डायरेक्ट उसी रूट पे पास किया। देखो ना, उसी रूट पे वो आईडी पास कर दी, क्योंकि ये एपीआई का रूल है इस तरीके से। POST के समय आपको कॉमा देके सेपरेट POST करना है। अब ये जो फंक्शन है उसको मुझे कॉल करना होगा, सिंपल, ठीक है। लेकिन इस फंक्शन को कॉल करने से पहले अब हम वापस हमारे फॉर्म पे आते हैं। सो, यहाँ पे लेट्स GET आवर दो टू कांस्टेंट वेरिएबल ले लेते हैं, या तो ऐड डेटा कर देता हूँ, ईजी रहेगा। Set we have a use state and यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मुझे दो ही तो डेटा चाहिए है ना। One will be my title, ठीक है, and another will be body. And मुझे ना यहाँ पे कॉमा देना पड़ेगा इस जगह पे। तो मैंने एक नया स्टेट वेरिएबल बनाया, इसलिए बनाया ताकि मैं अब यहाँ पे उसको ऐड कर सकूँ। So for the value it will be my क्या था, add data, right, add data dot title, और साथ ही साथ में इसमें ऑन चेंज हमें ये कॉल करना ही पड़ता है एंड ये आपका कंट्रोल्ड कंपोनेंट है ऑन चेंज, ठीक है। अब इसमें दो तरीके से आप कर सकते हो, डायरेक्टली यहीं पे आप डेटा ऐड करवा सकते हो, एल्स लेट्स गो विथ हैंडल, ठीक है। ये एक फंक्शन में कॉल कर रहा हूँ, इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पे हम चलते हैं। सो वैल्यू इसका होगा बॉडी एंड uh, इसको एज इट इज़ रखना है, ऑलराइट, ठीक है। अब गाइस अगर आपको थोड़ा बहुत समझ में नहीं आ रहा है कि भाई मैंने वैल्यू में ये क्यों पास की एंड ऑन चेंज में मैं ये फंक्शन क्यों पास कर रहा हूँ, उसके पीछे का क्या रीज़न है, then guys I highly recommend मेरा जो रिएक्ट वर्जन 19 ट्यूटोरियल है उसको प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। रिएक्ट हुक्स चैलेंज या यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे हैं, control versus uncontrol, handling, registration form, registration, login form, contact form, तो सारे आपको मिलेंगे। ये सब आप एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, video नंबर 47 से लेके 53 तक, ठीक है।
ऑल राइट, ठीक है। ये जो फंक्शन आपने बनाया है, ये फंक्शन का मेन काम ये है कि जब भी यूजर कुछ भी टाइप करेगा वो डेटा यहाँ पे ऐड हो जाए, बस इसका काम इतना ही है। So const handle input change, ठीक है, इस तरीके से। अब ध्यान से देखना, अब हमें कैसे पता चलेगा कि यूज़र किस समय कौन से इनपुट फील्ड पे टाइप कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए ऑलवेज हमारे पास ना एक इवेंट ऑब्जेक्ट होता है जो हमें मिलता ही मिलता है। तो हम क्या कर सकते हैं, const name will be event dot target dot name, ठीक है, const and we have a value will be equal to e dot target dot value. अब ये जो नेम है एंड then ये जो वैल्यू है, ये बेसिकली ये वैल्यू का फील्ड हमें मिलेगा एंड नेम का फील्ड। तो मेक श्योर कि नेम का जो फील्ड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेम का field must be equal to your this वाला फील्ड, इस नेम का फील्ड देखो ना must be equal to your ये वाला फील्ड, हमारा बॉडी, ठीक है। अब मुझे डेटा तो आ गया है, आप चाहो तो इसको आप फर्दर डिस्ट्रक्चर कर सकते थे, you know, but let it be. अब मैं क्या करूँगा, simple set add data fat arrow function यहाँ पे, एंड हमें प्रीवियस डेटा मिलता है। सो गाइस uh, एक काम करता हूँ, आप लोगों को ना मैं जल्दी से एक बार ये प्रीवियस डेटा दिखा देता हूँ, ठीक है। ये क्या आपको मिल रहा है यहाँ पे, थोड़ी देर के लिए आ, क्या चलेगा क्या ये कोड? ओके चल तो रहा है। इंस्पेक्ट कंसोल एरे, बहुत सारे डेटा इनको मैं हटा रहा हूँ। एक पल के लिए मैं थापा लिखता हूँ एंड द मोमेंट मैंने okay so form dot fourteen या सी, ये जो फोर्टीन नंबर पे है मुझे क्या मिल रहा है, एक empty title and then empty body मिल रहा है, ठीक है। प्रीवियस डेटा, क्योंकि मेरा प्रीवियस डेटा तो कुछ था ही नहीं, मैं तो फर्स्ट टाइम ही कुछ टाइप कर रहा हूँ, तो मुझे क्या मिलता है यहाँ पे आप देख ही लो, प्रीवियस डेटा करने पे मुझे ये डेटा मिल रहा है, बॉडी एम्प्टी टाइटल एम्प्टी, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं अब हटा रहा हूँ, आई होप पता है, तो डॉट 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 जो भी प्रीवियस डेटा रहेगा नो प्रॉब्लम, लेकिन साथ ही साथ अब उसमें ये भी ऐड कर दीजिए जिसमें नेम को मैं डायनामिक बना रहा हूँ and value will be as it is. यहाँ पे expected okay I guess return तो <laughs> रिटर्न करना था इनको हमें। तो ये आप एक चीज़ समझना है, समटाइम्स ये थोड़ा थोड़ा सा लग सकता है आपको ये क्या हुआ, बट इन रियलिटी हुआ ये कि आपको रिटर्न करना पड़ेगा। तो इतना अगर आप कर दोगे तो आपका काम हो गया, इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से अगर आप कर देते हो जिसमें आपका प्रीवियस तो आपने देखा कुछ था ही नहीं, अब मैं ना अब एक्स्ट्रा डेटा ऐड नहीं कर रहा हूँ, जो मेरा एग्जिस्टिंग डेटा है उसी में ही जो फील्ड थे मेरे टाइटल एंड बॉडी उसी को ही मैं वन बाय वन यहाँ पे अपडेट कर रहा हूँ। ये dynamic डेटा है, अगर मैं टाइटल को चेंज कर रहा हूँ तो सिर्फ ये आपका टाइटल हो जाएगा एंड वहाँ पे उसकी वैल्यू आ जाएगी। अगर मैं बॉडी को खेल रहा हूँ तो ये बॉडी में कन्वर्ट हो जाएगा। सो दैट्स वाई नेम आपका dynamic है, इधर वो होगा टाइटल या तो बॉडी। अब वैल्यू तो वैल्यू रहा, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं अपने को, ठीक है।
ठीक है, इतना अगर आप करते हो, रिफ्रेश करते हो, so now there will be no more any warning और एन एरर। फॉर्म पे मैं चलूँगा, वी हैव बट डेटा से मतलब नहीं है, सो स्टेट या तो ये जो स्टेट है इसको मैं दिखाना चाहूँगा। ठीक है, यहाँ पे हमारा स्टेट देख लीजिएगा, मैं लिखता हूँ थापा, तब आप देखो कि टाइटल पे मुझे यहाँ पे थापा आ गया। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ POST डेटा, तो अब मुझे यहाँ पे POST डेटा आ गया। आप देख पा रहे हो ना यहाँ पे, ये देखो, ठीक है, बस हो गया। तो मुझे मेरा जो एग्जिस्टिंग जो भी मैं लिख रहा हूँ वो मुझे मिल गया। बस किसी तरीके से इसको अब मुझे इस एपीआई में ऐड करना है, ठीक है। और वो कब ऐड होगा, जब कोई ऐड पे क्लिक करेगा। सो, हमारे फॉर्म को जब भी कोई करेगा submit, so we have on submit function, handle form submit. And मैंने आपको पूरा बताया कि आप जब कोई भी फंक्शन क्रिएट करते हो तो उसका नेमिंग कन्वेंशन क्या होना चाहिए एंड ऑल, ठीक है, तो उसको भी प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। So const handle form submit. And guys ये तो आपको मालूम है कि आप जब भी एच टी एम एल फॉर्म को गाइस सबमिट करते हो तो वो आपका रिलोड होता है वंस, राइट, डेटा पास करने की कोशिश करता है, but we need to prevent that default behaviour, so इसलिए इसका नाम भी प्रिवेंट डिफॉल्ट है। This is it. सो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं एक फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, मैं लिख देता हूँ ऐड POST डेटा। तो ये जो एक फंक्शन है मैं कॉल कर रहा हूँ, ऊपर चलूँगा, ये मैं इस तरीके से क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो अब यहाँ पे ये जो डेटा है आपका POST डेटा, इसको कॉपी कीजिए, यहाँ पे कॉल कीजिए, एंड ऑब्वियसली ये एक पैरामीटर एक्सेप्ट कर रहा है, एंड वो डेटा क्या होना चाहिए, वो ये हमारा ऐड डेटा, क्योंकि इसके अंदर टाइटल एंड बॉडी है जो मुझे वहाँ पे ऐड करवाना था, तो मैंने ये पास कर दी। तो ये जो पार्ट है वही हम पहले से ही सोच के इस तरीके से हमें ये बनाना पड़ता है, ठीक है। वंस ये हो गया, एंड ऑब्वियसली ये जो है द मोमेंट आप अब इस एपीआई को कॉल करोगे, आपका जो रियल एपीआई है वहाँ पे डेटा ऐड हो जाएगा। इतना ही है, हमारा एपीआई में डेटा ऐड हो चुका है, लेकिन उसको हमें फर्दर हमारा जो एप्लीकेशन है वहाँ पे भी ऐड करना है, तो वो हम इसके बेस पे करेंगे। जब तक इसका हमें रेस्पॉन्स नहीं मिल जाता, बेसिकली प्रॉमिस ये रिटर्न कर रहा है एंड हम एसिंक अवेट यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने इस तरीके से एपीआई को ये डेटा ऐड करने के लिए तो बोल दिया है, लेकिन वो थोड़ा सा समय लेता है, तो इसलिए हम वेट कर रहे हैं, एंड उसका जो भी डेटा आएगा वो मैं रेस्पॉन्स पे पास कर दूंगा। परफेक्ट। नाउ इफ़ अपना ये जो रेस्पॉन्स है अगर इसका स्टेटस, स्टेटस रहेगा 200, तब मैं क्या करूँगा यहाँ पे कि मेरा ये जो स-, आ, देखो ना मैंने यहाँ पे, आ, पास किया था, ओ माय गॉड, एक चीज़ तो मैं भूल ही गया कि हमने जब हम फॉर्म बना रहे थे तब डेटा एंड सेट डेटा इन दोनों का हमने यूज़ लिया हुआ है। So data and then set data, right. तो ये जो मेरा सेट डेटा है इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है, इसके अंदर एक एरे बनाऊंगा, जो भी मेरे प्रीवियस डेटा रहेंगे सो रहेंगे एज इट इज़। यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते थे, डॉट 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 लिखने का मतलब पहले का जो भी डेटा था एज इट इज़, अब उसके ऊपर से मुझे मेरा नया डेटा ऐड करना है। अब वो नया डेटा क्या होगा, वो होगा response dot data. All right, अब यहाँ पे आपको लग सकता है कि ये प्रीवियस में वार्निंग आ रही है, previous is not defined. All right, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब आप फंक्शन क्रिएट करोगे तब आप ये करना। फिलहाल अभी हमें यहाँ पे डेटा लगेगा, तो ये जो डेटा है ये ऑलरेडी मेरा वो सारा एक इसके अंदर सौ के सौ POST है, तो मैं प्रीवियस नहीं लिख सकता, सॉरी गाइस, मुझे यहाँ पे डेटा लिखना पड़ेगा। मतलब मेरे सौ के सौ POST अपनी जगह, ठीक। उसके बाद ये वाला जो डेटा है आप ऐड कर दीजिएगा एरे में, नॉर्मली आप, आपको मालूम ही होगा। अब ये जो रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस है, unexpected constant condition, and by the way guys ये जो आता ना, ये इसको मारो गोली यार, ये एक्चुअल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड ये जो POST डेटा का आपको इस तरीके से वार्निंग आ रहा है, कंट्रोल एंड स्पेस, ये तो हमें ऊपर से इंपोर्ट करना पड़ता, कोई बड़ी बात नहीं थी इसमें, ठीक है। And data and set data, ये ई एस लिन का जो प्रॉब्लम है ना गाइस, इसको मैं एक ही बार में जड़ से इसको मैं मिटाने वाला हूँ, बट फिलहाल अभी आप इतना ई एस लिन को हटा के रखिए। तो मेरा काम हो गया इतना। आप देख रहे हो ना, थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी तो हो रही होगी अब, क्योंकि पहले हम ये सब नहीं करते थे, डायरेक्ट डेटा एंड फिर जो भी डेटा था रखा, बट नहीं, अब रेस्पॉन्स डॉट डेटा। अब साथ ही साथ कंसोल डॉट लॉग रेस्पॉन्स भी दिखाई देता हो ना आपको, है ना, क्या मिल रहा है हमें, नॉट रेड रेस्पॉन्स, ठीक है। लेट्स सी मैंने क्यों रेस्पॉन्स डॉट डेटा लिखा, ये आपके माइंड में आ सकता है सवाल। सो कंसोल पे चलूँगा, इसको हटाता हूँ, यहाँ पे थापा टेस्ट लिख देता हूँ एंड मैं ऐड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो R E S, R E S मिला, राइट। उसके बाद मुझे रेस्पॉन्स में क्या मिल रहा है, रेस्पॉन्स में मुझे डेटा, देखो डेटा, डेटा में बॉडी है, आईडी है एंड देन टाइटल है। तो मेरा काम हो गया, बॉडी है, आईडी है, टाइटल है, हमें हम डेटा मिल गया, मैंने ऐड कर दी यहाँ पे, सिंपल। अब इतना मेरा काम करने से तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। And do we have anything extra over here? नहीं गाइस, बाकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसको मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ से हटाता हूँ, देखना टेस्ट थापा एडेड, ये मैंने की। फिलहाल we have total how much, hundred data, ठीक है। अब मैं अगर ऐड पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो मुझे रेस्पॉन्स आ चुका है। ओ गॉड, एक चीज़ मैंने नोटिस की कि देखो ये मेरा ऐड हो गया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमारा स्टेटस 201 था। आप देख रहे हो स्टेटस 201 है गाइस, एंड ये इक्वल टू था, इसलिए ट्रिपल इक्वल टू अगर 201 होता है तो। एंड मैंने एक और चीज़ नोटिस की कि हम आई मीन जब हमने डेटा ऐड किया तो ये डेटा अभी भी उधर ही पड़ा हुआ है। तो उसके लिए क्या करेंगे, ये जो डेटा था सेट डेटा, उसमें जाऊंगा, ठीक है, ओवर here, ठीक इसी के नीचे ही मैं यहाँ पे पूरा खाली नहीं रख सकता, उसको टाइटल को मैं कर दूंगा empty and we have a body, उसको मैं कर दूंगा एम्प्टी। तो डेटा तो आप ऐड कर दो, उसके बाद आप उसको खाली भी कर दो। खाली मीन्स सिर्फ अपना जो एक्चुअल का ऊपर का इनपुट फील्ड है उनको, बस। या गाइस इतना अगर आप करोगे, अब आप देखना थापा, ठीक है, आ, थापा एंड एडेड POST, ठीक है। अभी फ़िलहाल 100 है, द मोमेंट मैं ऐड करूँगा रेस्पॉन्स आएगा, डेटा देखो एम्प्टी हो गई। यहाँ पे मैं आता हूँ तो 101 पे मुझे वो डेटा आ गया। तो आप में से बहुतों को एक डाउट अब ये आ सकता है, थोड़ी देर पहले मैंने जब ऐड किया तब वो 101 था, बट अभी देख रहा हूँ तो फिर से वो गायब हो के ये 101 आ गया। वो इसलिए क्योंकि द मोमेंट आप पेज को रिफ्रेश करोगे डेटा चला जाएगा, क्योंकि ये अपना तो एपीआई नहीं है, मैंने थोड़ी एपीआई बना के या खरीद के रखा हुआ है, ये तो हमें फ्री में मिल रहा है जेसन प्लेस होल्डर वाला। So that's why the moment आप रिफ्रेश कर दो चला जाएगा, but till for the time being now अभी मैं वो ऐड कर पा रहा हूँ। And this is how in reality आप काम करते हो with Axios and real API, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस video के लिए इतना ही। देखो डेटा हमें ऐड करवाना था, हमने ऐड की, एंड उसके लिए हमने कितना कुछ किया, पूरा एक नया कोड आज के दिन I know थोड़ा सा ज़्यादा हो गया लग रहा होगा आपको, बट इतना सब कुछ आज हमने सिर्फ इस एक video में देखा। तो अब फाइनली एक मेथड बच गया है, दैट इज योर अपडेट, वो मैं आपको बताऊंगा कल के video में। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली हमारा GET, delete and then POST तीनों कंप्लीट हो गया, बचा सिर्फ एक, and that is our update method. Believe me guys, update method में आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला, क्योंकि जो तरीके से हम अपडेट कर रहे हैं वो आई मीन मजा आ जाएगा आपको, राइट। तो गाइस बिना किसी देरी के हम हमारा अपडेट मेथड देखते हैं। हम CRUD operation देख रहे हैं, राइट, जिसमें हमने H T T P GET method, POST method and then DELETE method देख लिया है। आज हमें देखना है अपडेट मेथड, बट अपडेट करके कोई मेथड नहीं है। इधर वी कैन यूज PUT और we can use patch. Simple difference आप ये समझ लीजिए कि पैच में क्या कर सकते हो आप, लाइक uh, अगर सौ, सौ वर्ड्स है तो उसमें से लेट से आपको 10-15 को ही चेंज करना है तो आप पैच यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप PUT मेथड यूज़ करते हो तो वो कंप्लीट सबको ही अपडेट करने में काम आता है, ठीक है। आप ट्राई करोगे तो आपको पता चल जाएगा। अब आज इसको जो अपडेट वाला पार्ट है मैं दो video में डिवाइड करने वाला हूँ, क्योंकि कल का जो video था वो थोड़ा लंबा चला गया एंड I know आप लोगों को थोड़ा सा हजम करने में मुश्किल हुआ, क्योंकि हम एक्चुअल में जो रियल एपीआई है उसके साथ खेल रहे हैं। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, दिस आर द रूट्स, जिसमें से हमने GET देख लिया, POST देख ली, DELETE देख ली। आज हमें देखना है इधर PUT और अ पैच, बट दोनों में एक चीज़ आप कॉमन देख सकते हो एंड दैट इज देखो DELETE एंड देन ये जो PUT एंड देन पैच है दोनों में कॉमन है, एंड दैट इज कि आफ्टर द रूट आप फॉरवर्ड स्लैश एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन या एक एक्स्ट्रा डेटा या पेलोड आप पास कर रहे हो, क्योंकि DELETE में हम एक एक्स्ट्रा डेटा इसलिए पास करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो सेकंड वाला एलिमेंट है मुझे इसको DELETE करना है, तो जब मैं इस DELETE वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो हमें एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पास कर रहे हैं, उसमें जिसको भी मैंने क्लिक किया होगा उसका एक यूनिक आईडी होता है। तो ये वन तो फिलहाल इन्होंने डिफॉल्ट रखा, लेकिन हमने dynamic यूज़ किया। तो मैं अगर सेकंड वाले पे क्लिक करूँगा तो ये आपका सेकंड हो जाता है। तो मतलब post forward slash two, it means कि सेकंड नंबर का जो POST है उसको DELETE कर दो, राइट। तो इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ within a few second delete हो गया। बट उसी तरीके से अब अगर मुझे मेरे POST को अपडेट करना है तो इसका भी तो कुछ सेट ऑफ रूल्स होगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने के लिए। मैं लेट से ये जो मेरा सेकंड वाला है, ठीक है, वो एक्चुअल सेकंड वो DELETE हो चुका है, ये जो थर्ड था वो अब सेकंड हो गया। लेट से मुझे अब इसको अपडेट करना है, ठीक है, मुझे टाइटल को भी अपडेट करना है, न्यूज़ बेसिकली हमारे बॉडी उसको भी अपडेट करना है। तो स्टेप देखना, हाँ, सबसे पहला स्टेप होगा ये कि मुझे एक बटन क्रिएट करना है एडिट नाम से या कुछ भी नाम का, एंड उस पर जब भी कोई करेगा क्लिक, मैंने कर दी क्लिक, होना ये है कि हमारा ये जो इनपुट फील्ड है, अगर आप देखोगे ध्यान से, हमारा ये जो इनपुट फील्ड है यहाँ पे ये जो टाइटल है वो यहाँ पे ऐड हो गया, ये जो बॉडी है वो यहाँ पे ऐड हो गया। तो आज हमें इस video में यही देखना है कि कैसे आप अगर इस एडिट बटन को क्लिक करते हो तो उसका टाइटल एंड then body, हमारे फॉर्म का जो टाइटल एंड बॉडी वाला जो इनपुट फील्ड है वहाँ पे ऑटोमेटिक कैसे ऐड हो जाता है। And at the same time, at the same time जो ऐड बटन था वो अब आपका एडिट बटन हो गया है। इसका मतलब ये हुआ कि अब अगर इसको मैं कर देता हूँ थापा, इसको मैं कर देता हूँ टेस्ट अपडेटेड, एंड अब अगर मैं एडिट को करता हूँ क्लिक, तो जो मेरा एक्चुअल जिसको मैंने क्लिक की थी उसका वो डेटा को कर देगा change within a second, and boom guys see, ये देख लो, थोड़ी देर पहले मेरा सेकंड क्या था बट अब मेरा सेकंड क्या हो गया है। एंड साथ ही साथ मेरे दोनों इनपुट फील्ड की जो वैल्यू थी वो अब एम्प्टी हो चुकी है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक चीज़ जो I don't know आपने आ, सोचा या नहीं, that is our this button. ये बटन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले कर रहा है, क्योंकि अगर यहाँ पे ऐड लिखा है it means हम H T T P post method को कॉल कर रहे हैं, एंड अगर यहाँ पे लिखा होगा edit it means we are calling the update method, but update होगा नहीं, इधर PUT या पैच H T T P method. तो ये तरीके हैं इसको इस तरीके से टैकल करने का। एंड I hope आपको फंडा समझ गया कि क्या मतलब किस तरीके से ये अपडेट काम कर रहा है। तो आज जो है हमें इतना देखना है कि इस पर मैं क्लिक करूँ वो डेटा यहाँ पे मुझे मिल जाए एंड हमारा बटन जो है वो चेंज हो जाए, ठीक है। एंड बटन चेंज आएगा सो हम कल देख लेंगे, बट एटलीस्ट ये डेटा आप यहाँ पे कैसे दिखा सकते हो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देर के video को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि प्रीवियस video को चेकआउट नहीं किया तो I highly recommend please checkout कीजिएगा। एंड अभी तक तो आपको ये पता चल गया होगा ये कोई नॉर्मल टू do application नहीं जो आपको लग रहा है तो यार नॉर्मल टू do application है। भाई कहाँ टू do है, नॉर्मल कहाँ है ये? हम एक्चुअल एपीआई के साथ काम कर रहे हैं। एक्चुअल एपीआई, ये सारा डेटा एक्चुअल एपीआई का, एक्चुअल एपीआई में ही डेटा ऐड कर रहा हूँ, डिलीट कर रहा हूँ, पुट पैच कर रहा हूँ, क्रिएट कर रहा हूँ, POST कर रहा हूँ। एपीआई में ही हम डेटा सब कुछ कर रहे हैं एंड वहाँ से डेटा जब लेके आते हैं तब हम यहाँ पे काम करते हैं। तो ये नॉर्मल मत समझना इसको, ठीक है। एंड गाइस video पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक दोस्तों को भर भर के से। We are very close to seven lakh subscribers, सब आपकी दुआ है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लेट्स मेक सेवन लाख ताकि और ऑसम वीडियोस में लेके आऊँ। एंड हाँ, रिएक्ट का फाइनल प्रोजेक्ट तो बाकी है अभी, है ना, समझ रहे हो। ऑलराइट, तो हम चलते हैं हमारे कोड पे, ध्यान से देखिएगा। फिलहाल we have only one button, अब हमें एक और बटन लगेगा जो कि ऑलरेडी है, by the way edit button है। यहाँ पे मैं एक क्लास ऐड कर रहा हूँ, आई मीन एक प्रॉप्स कह सकते हो या तो आप एट्रीब्यूट बोल दो, कुछ नहीं चल जाता। सो ऑन क्लिक पे हैंडल डिलीट के बदले what I will do, I will write handle update post and मुझे एक आईडी पास नहीं करना है, मुझे आईडी पास नहीं करना है। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम कौन सा डेटा पास करेंगे, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया आईडी तो हम नहीं कर सकते। अब ध्यान से देखो ये क्या है, ये हम मैप मेथड यूज़ कर रहे हैं एंड जब भी हम मैप मेथड यूज़ करते हैं तो ये एक एक इंडिविजुअल जो हमारा डेटा है उसके लिए हम ये एल आई कॉल कर रहे हैं। तो अभी मुझे कैसे पता चलेगा कि यूज़र ने, हमारे पास तो सौ POST थे, उसमें से यूज़र ने किसको क्लिक किया होगा, राइट। इजी है, लाइक ये इंडिविजुअल डेटे की ही हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो करंट एलिमेंट मेरा वो करंट एलिमेंट है जिसको यूज़र ने क्लिक किया होगा, तो मेरा ये जो करंट एलिमेंट है वो मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ। ऑलराइट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। हैंडल POST डेटा को अब मुझे यहाँ पे डिफाइन करना होगा। डिलीट है, डिलीट के नीचे मैं चलता हूँ, हैंडल POST डेटा देखो कैसे, सो कॉन्स्ट एंड यहाँ पे गाइस अब मैं क्या करूँगा कि मुझे एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट करना पड़ेगा एंड वो मुझे मेरे फॉर्म को पास करना पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ कर भी नहीं सकता ना। मेरा मेन मकसद तो क्या है, मेन मकसद ये है कि यूज़र अगर इस पर क्लिक करेगा तो वो डेटा यहाँ पे ऐड हो जाना चाहिए। एंड हमारे केस में फॉर्म तो मेरा एक अलग सेपरेट कंपोनेंट है, तो मुझे फॉर्म को बताना है कि किस डेटा को आपको आपके इनपुट फील्ड पे ऐड करवाना है। So that's the reason why मैं ये आ, जब भी कोई बटन पे क्लिक करेगा, एक और न्यू कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। मैं लिख देता हूँ अपडेट डेटा, API update data API कर देता हूँ, comma set update data API will be equal to your use state and मैं इसको एज इट इज छोड़ दे रहा हूँ। एंड मैं एक ऑब्जेक्ट पास कर रहा हूँ क्योंकि टाइटल एंड देन बॉडी हमारा वो एक ऑब्जेक्ट है। फॉर्म में अगर आपको ध्यान होगा तो फॉर्म के लिए हमने जो डेटा बनाया था वो नॉर्मल एक ऑब्जेक्ट है, वो जस्ट एक नॉर्मल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। सो मैंने इस तरीके से बनाया सेट अपडेट, ये जो मेरा अपडेटेड फंक्शन है इसको मुझे बस क्या करना है कि यहाँ पे इसके अंदर, या तो उसके अंदर जाने की भी नीड नहीं है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे वो जो मेरा ऑब्वियसली ये जो करंट एलिमेंट मैंने पास की है यहाँ पे मुझे मिला होगा करंट एलिमेंट, उसी को ही मैं यहाँ पे पास कर दे रहा हूँ। This is it. सो ये था मेरा एक्चुअल मेथड जिसकी मदद से मैं POST मेथड को हैंडल करने वाला हूँ। अब इतना करने से होगा ये कि जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा ये फंक्शन कॉल होगा एंड मैं ये वाले अपडेटेड फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, जिसके चलते होगा ये कि मेरा जो ये अपडेट डेटा एपीआई वाला स्टेट वेरिएबल है इस पर वो करंट डेटा ऐड हो चुका होगा, ठीक है। अब मेरे लिए ईजी हो गया कि बस इसका डेटा को मुझे फैच करके इनपुट फील्ड पे ऐड करना है। तो मैं क्या करूँगा, ये दोनों के दोनों जो डेटा है कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, इक्वल टू वापस पेस्ट कर रहा हूँ, इसको हटा रहा हूँ, यहाँ पे विल बी इक्वल टू वापस पेस्ट कर रहा हूँ एंड इसमें ये जो कॉमा है उसको मैं हटा दे रहा हूँ। एंड हाँ बाय द वे यहाँ पे भी हमें कॉमा की नीड नहीं है। तो नाउ मेरे फॉर्म कंपोनेंट पे मैं इतने सारे प्रॉप्स जो है पास कर रहा हूँ, update data API I mean API and ये। सो गाइस यहाँ पे आना है एंड हम डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर ही रहे उसको and then we have a set update data and then API, ठीक है। अब ध्यान से देखना मैं क्या करने वाला हूँ। मुझे अब देखो डेटा तो मुझे मिल चुका उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस अब मुझे उसको इस जगह पे ऐड करवाना है। मेरा ये जो अपडेट डेटा एपीआई है यहाँ पे डेटा हमें मिल चुका है, ठीक है। ध्यान से देखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक काम करते गाइस, ठीक इसी के नीचे चलते, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैं क्या करूँगा, मैं यूज इफेक्ट कॉल करने वाला हूँ कि जब भी ये मेरा डेटा जो है अपडेट होगा ऑटोमेटिक ये जो यूज स्टेट है ऐड डेटा, यही तो डेटा वहाँ पे है ना, इसको मैं ऑटोमेटिक अपडेट कर दूंगा। कैसे, ध्यान से देखना, यूज इफेक्ट, ठीक है। सो इस तरीके से and let's pass our array dependency and इस एरे डिपेंडेंसी पे भी मैं ये अपडेटेड डेटा पास कर रहा हूँ। अब ध्यान से देखना मैं क्या क्या करता हूँ यहाँ पे। ये फर्स्ट टाइम तो ये चलेगा चलेगा, अगर हमारे पास अपडेटेड डेटा एपीआई है तब सेट ऐड अ डेटा, ये वाला जो पार्ट है आप गाइस ऐसे भी कर सकते हो, एल्स हम डायरेक्टली काम कर सकते हैं एंड that is क्योंकि डेटा तो दो ही है, सो हम हार्ड कोड वाला भी कर सकते हैं। Title will be equal to, आप लिख सकते हो अपडेट और data API dot title else empty, ठीक है, एल्स एम्प्टी रहेगा। फिर body update data API dot body else empty. I hope guys आप समझ रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, यहाँ तक तो एकदम बच्चा था कि बटन पे क्लिक की, करंट एलिमेंट डाला, मैंने अपडेट करके कि स्टेट वेरिएबल को अपडेट कर दी एंड फॉर्म को मैंने एज अ प्रॉप्स पास कर दिया। तो जब हम उसको GET करते हैं फॉर्म में, तब मैं यही देखूंगा ना कि फर्स्ट टाइम तो वो एम्प्टी है, लेकिन जब बात आएगी गाइस अपडेट डेटा एपीआई, ये तभी अपडेट होगा जब किसी यूजर ने उस एडिट बटन पे क्लिक किया होगा। एंड अगर एडिट बटन पे क्लिक किया होगा तो मुझे मेरा डेटा जो है किसी भी हालत पे टॉप पे दिखाना ही है, वो मैं डायरेक्टली नहीं दिखा सकता, तो मेरे को अब यूज इफेक्ट यूज़ करना ही पड़ेगा। फर्स्ट टाइम अगर ये डेटा रहा, अगर ये वाला डेटा के अंदर कुछ भी रहा बेसिकली इस स्टेट वेरिएबल के अंदर, तब आप ये जो सेट डेटा जो इनिशियली आपने एम्प्टी करके रखा हुआ है उसमें ना आप बस ये वाले जो टाइटल एंड बॉडी है उसको आप ऐड कर दीजिएगा। एंड जब जब यूजर एडिट पे क्लिक करेगा तो ये देखो डिपेंडेंसी एरे पे मैंने उसको ऐड कर दिए, तो ये फंक्शन कॉल होता रहेगा एंड ये जो पार्ट है वो अपडेट हो जाएगा। एंड अगर कुछ नहीं है तो नॉर्मल एज इट इज ही रहेगा, राइट। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ये अपना कोड है, इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ। सेकंड वाले का टाइटल बस तीन वर्ड का है, तो इस पर एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी मेरा काम हो गया। ये देखो मुझे यहाँ पे डेटा आ गया ना, यहाँ पे देखो ना, ठीक है। सो गाइस इस तरीके से जो है हम डेटा को GET कर सकते थे। अब कल की video में मैं अब आपको ये बताऊंगा कि यहाँ तक तो आपने कर लिया है, अब कल के video में पहले तो ये जो ऐड को आपको एडिट में कन्वर्ट करना है, फिर आपको ये चेक करना है कि वो ऐड बटन है या वो एडिट बटन है, एंड उसके बेस पे आपको अपडेट करना है कि POST करना है, वो मैं आपको कल के video में बताऊंगा। बट या कल का video will be our last video. So I hope guys ये मिनी सीरीज में आपको बहुत कुछ सीखने मिला होगा एंड ये वाला जो फंडा है ये आपको पता चल गया होगा कि हमने यूज इफेक्ट क्यों यूज़ की है बोल के। एंड टॉप पे कुछ तो भी बता रहा है यार, डोंट वरी, इसका क्या काम है वो भी बहुत जल्द आएगा, बट वो कल की video में। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस video के लिए इतना ही। आई होप video बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड धीरे धीरे नए नए चीज़ें आपको पता चल रही होगी। अच्छा है यार, खतरा है ये तो, नॉर्मल टू डू एप्लीकेशन और इस टू डू एप्लीकेशन में तो बहुत डिफरेंस है, राइट। सो प्लीज़ प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। यूज इफेक्ट हुक को एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, data control state I mean control element versus uncontrol उसको चेकआउट कर लीजिएगा। जी हाँ गाइस, तो आज फाइनली हमारा लास्ट video होने जा रहा है हमारे इस, अ, React full stack with Axios वाले एप्लीकेशन का, ठीक है। अभी तक हमने H T T P GET method हमने देख ली है, POST मेथड एंड देन देख ली है हमने DELETE मेथड। बट अपडेट का मैंने इवन कल की video में हमारा पार्ट वन था अपडेट का, उसमें मैंने अभी तक आपको बताया नहीं, बट आज के video में फाइनली अपडेट के लिए हम हमारा जो PUT या पैच दोनों में से कोई एक यूज़ करने वाले हैं।
बिलीव मी आज का video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ आपको मतलब मज़ा आ जाएगा। सो कल का video चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब हम बिना किसी देरी के video को स्टार्ट करते हैं। एक्चुअल में होना ये है कि जब भी मैं एडिट पे क्लिक करूँगा, ठीक है, सो एक सेकेंड, ये यहाँ पे आ गया है। मैं अब गाइस एडिट पे जब मुझे क्लिक करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, थापा टेस्ट एंड एडिट पे क्लिक करता हूँ तो वो डेटा एडिट हो जाता है। ये मुझे चाहिए, बट अभी फिलहाल हमारे केस में वो इतना आ रहा है कि अगर मुझे एडिट पे क्लिक करना है तो हमने इतना तो भी कर लिया कि वो जो डेटा है ना मेरे इनपुट फील्ड में आ जाता है। तो सबसे पहले मुझे मेरा ये जो बटन है उसको कन्वर्ट करना होगा फ्रॉम एडिट टू POST और फ्रॉम POST टू एडिट। समझ रहे हो, एडिट या तो ऐड, ऐड या तो एडिट। तो वो अब मैं कैसे कर सकता हूँ, सबसे पहले मेरा काम होगा, क्योंकि इसी के ऊपर ही डिपेंड होगा कि मुझे POST करना है या अपडेट करना है, मतलब डेटा या तो ऐड करना है या तो अपडेट करना है, ठीक है। तो देखो मैं आ, चलता हूँ over here and I guess मैंने इसको ओपन कर दी क्या या। तो गाइस अगर आप MySQL के ऊपर video देखना चाहते हो तो let me know in the comment section. मैं पिछले दो महीने से इस पर मैं वर्क कर रहा हूँ, ठीक है। तो if you want world best MySQL course let me know in the comment section. Alright, so ध्यान से देखना, सबसे पहले ये मेरा अपडेट डेटा API है। जब भी एडिट बटन पे कोई क्लिक करता है वो उस डेटा के बेस पे ही मैं मेरे टाइटल को भी कर रहा हूँ, राइट। अब यहाँ पे मैं एक और तरीका कर सकता हूँ, ठीक है। देखो कैसे, मैं ठीक यूज इफेक्ट से ऊपर यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, लेट is empty करके, ठीक है। अब देखो ये जो मेरा update data API dot length G T H है ना, if it is triple equal to null या एम्प्टी या लेंथ, तो चलो न्यूमेरिक आएगा ना जीरो। तो मैं अगर ये करूँ तो मैं ये नहीं कर सकता। एंड I hope, मैं आशा करता हूँ कि आपको एटलीस्ट इतना तो आइडिया है कि जब भी आप ऑब्जेक्ट के साथ खेल रहे हो एंड अगर आपको उसका लेंथ फाइंड आउट करना है तो आप नहीं कर सकते, बस खत्म। अब क्यों नहीं कर सकते, उसके पीछे का क्या रीजन है, for that I highly recommend to check out my world best JavaScript course. Part one बारह घंटा, पार्ट टू बारह घंटा, पार्ट थ्री में मैंने कंप्लीट ई कॉमर्स वेबसाइट बताया पाँच घंटे में। तो इससे मुझे भाई बाईस बाईस तेईस घंटे का कौन आप फ्री में video डालेगा बताओ, मैंने करके बताया विथ फुल एनिमेशन, बहुत सारे मिनी प्रोजेक्ट, बहुत कुछ है। आई हाईली रिकमेंड इसको चेकआउट जरूर कीजिएगा। ऑब्जेक्ट आपको सेकंड पार्ट में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको आइडिया आएगा, ठीक है। ये मैं नहीं कर सकता। So what I will do, we have one method of object dot, इसका एक मेथड है कीज करके, एंड इसके अंदर मेरा ये जो है उसको मैं पास कर दे रहा हूँ। तो कीज आई होप आपको मालूम है, like this is your key and this will be your value, key value pair, हम इस तरीके से बोलते हैं, O B J equal to ये, ठीक है। मैं एंटर हिट कर रहा हूँ, ठीक है। अब we have a object, not ये वाला ऑब्जेक्ट, फुल वाला ऑब्जेक्ट, अरे सो लिखना पड़ेगा डॉट कीज एंड ये जो ऑबीजे जो है मैं पास कर दे रहा हूँ, ये देखो। तो आपने देखा ना गाइस क्या हुआ यहाँ पे कि अगर आप लिखते हो तो टाइटल एंड then body में जो है वो आपको मिलता है। ऑब्जेक्ट डॉट वैल्यूज लिखते तो वैल्यू जो है वो मिलता है आपको एरे में। फिलहाल अभी आप सोच रहे होंगे अरे इससे तो ये लेंथ कभी जीरो होगा ही नहीं, बट इन रियलिटी मैं इसको थोड़ी चेक कर रहा हूँ, मैं तो चेक कर रहा हूँ मेरे अपडेट डेटा एपीआई को। एंड मेरा अपडेट डेटा एपीआई अगर आप रियलिटी में देखोगे वो सिर्फ एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, वो सिर्फ एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट है ये अपडेट डेटा एपीआई। ये तभी अपडेट होगा जब कोई एडिट बटन पे क्लिक करेगा, तभी होगा ये कि वो जो करंट एलिमेंट है ये उस पर ऐड हो जाएगा, मतलब तब वो एम्प्टी नहीं रहेगा। मतलब जब तक कोई एडिट बटन पे क्लिक नहीं करता है मेरा ये जो अपडेट डेटा एपीआई है ये टोटल एम्प्टी रहने वाला है, टोटल एम्प्टी। टोटल एम्प्टी से मेरा मतलब कॉन्स्ट फिर से ओ बी जे वन इस तरीके से टोटल एम्प्टी। अब ऑब्जेक्ट में यहाँ पे चाहूँ तो नॉर्मल ये कर सकता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे ओ बी जे वन कर देता हूँ, एंटर हिट करता हूँ, सी अब मुझे क्या मिल रहा है, एक एम्प्टी एरे, राइट। अब एम्प्टी एरे डॉट लेंथ करूँगा तो जीरो मिलने वाला है, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम कर रहा है। आई होप आप, आप समझ गए। तो छोटी छोटी चीज़ों में भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सो अब इस वेरिएबल को लेके मैं क्या करूँगा, बॉटम पे आऊँगा, क्योंकि बटन तो हमारे पास एक ही है, इसी बटन को ही मुझे इधर ऐड और एडिट पे कन्वर्ट करना है। सो ध्यान से देखो, so let's go with constant variable, ठीक है। अगर वो एम्प्टी रहेगा तो यहाँ पे लिख दो ऐड, अगर वो एम्प्टी नहीं है मतलब कर दो एडिट, ख़त्म। अब यही सेम पीस ऑफ कोड को कॉपी करना है एंड यहाँ पे वैल्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर भी पेस्ट कर देना है एंड डबल डबल नहीं चाहिए इस तरीके से। This is it. And guys I just realised मैं भी थोड़ा बेवकूफ़ हूँ, क्योंकि हम तो ऑलरेडी किसके अंदर है, अब आई मीन जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर है, तो मैं क्यों इतना मेहनत कर रहा हूँ, समझ रहे हो। मैं भूल ही गया था कि हम जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर है। सो, इसकी कोई नीड नहीं, हम डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं। ये आपका कमेंट है, इसको हटा दीजिए। So now we have a value attribute जो बहुत इंपॉर्टेंट है। बटन की वैल्यू के बेस पे ही हम ये मेक श्योर करने वाले कि यूज़र को ऐड करना है या अपडेट करना है। एंड ये तो चलो नॉर्मल दिखाते हैं हम। अब इतना भी अगर मैं करता हूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ, ये अपना है, ठीक है, सॉरी ये अपना नहीं है, ये अपना है, ठीक है। अब अगर मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ, ये ऐड है ना, द मोमेंट इस पे क्लिक की, बूम गाइस सी, ये देखो, ध्यान से देखो, अब ऐड वाला आपका एडिट हो गया है, ठीक है। मतलब अब हमें ये पता चल गया कि हमें अपडेट करना है। अब ध्यान से देखना, जब भी कोई फॉर्म को करता है सबमिट, या जब भी कोई फॉर्म को करता है हैंडल फॉर्म सबमिट, है ना, यहाँ पे आप ध्यान से देखना मैं क्या करने वाला हूँ। If all right all right all right, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, आपको पता कैसे चलेगा <laughs> कि आपका ये जो फॉर्म है उसमें एक बटन है तो एंड उस बटन की वैल्यू ऐड है या एडिट है, वो कैसे पता चलेगा? देखो आप यूज रेफ एंड चीज़ें हैं, लेकिन मेरे पास एक कोड है, हाँ मैंने ये ऑनलाइन फाइंड आउट किया। तो आ, मतलब ये होता है समटाइम्स जब आप इतना काम करते हो तो आपको मालूम है कि कुछ पीस ऑफ कोड है कॉपी पेस्ट करने वाला काम, ये इस तरीके से मैंने क्या लिखा, ई बेसिकली ये ऑब्जेक्ट, इवेंट ऑब्जेक्ट तो हमें मिलता ही है, हमें मालूम है। उसमें ना ये native event dot submitter dot value अगर आप पास करते हो ना, तो जिस फॉर्म के साथ आप काम कर रहे हो उस फॉर्म की ये जो वैल्यू है वो क्या है करंट, इधर ऐड है या एडिट है, क्योंकि एट अ टाइम आपके आ, जो यूज़र इंटरफेस है उस पर या तो ऐड या एडिट ही होता है। तो ये मुझे एक्शन मिल गया। अब मैं क्या करूँगा, अगर आपका ये action if action is triple equal to we have a add right, अगर ये होता है तो ये वाला जो फंक्शन है इसको कॉल करना, इफ एल्स इफ कर दो ना, एल्स इफ है ना, यहाँ पे अगर ये जो एक्शन है if it is triple equal to edit होता है ये, तब हम अपडेट POST डेटा, चलो ये कर देते हैं, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं मैच तो नहीं कर रहा किसी से, नहीं नहीं कर रहा। आई होप आपको पता चल गया हमने कितनी ईजीली अब ये फाइंड आउट की कि यूज़र का करंट बटन की वैल्यू क्या है हमारा इनपुट फील्ड में। उसके बेस पे अगर वो ऐड रहा तो हमें ऐड करना है, ठीक है। ये तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कर ही दिया है, देखो ना ऐड वाला। एंड अगर ऐड नहीं है तो मुझे अपडेट करना है, ये अब मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से आइडिया आई होप आपको पता चल गया ट्रिक कैसे काम करता है ये। अब गाइस हम इसको करते हैं डिफाइंड, ठीक है। सो कॉन्स्ट ऑल राइट। अब एक चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगेन अगर मैं अपडेट करना चाहूँ तो ईजिली मैं अपडेट कर सकता हूँ एंड ये मेरा अपडेट हो भी जाएगा। But the main thing is इसको मैं अपडेट करके क्या ही उखाड़ लूँगा, क्योंकि भले ही चलो मैं अपने यहाँ पे इसको अपडेट कर दूँ, बट मेरा जो एक्चुअल एपीआई है जहाँ से मैं डेटा GET करूँ उसको तो कुछ हुआ भी नहीं है अभी तक, वो तो अपडेट नहीं हुआ। एंड अगर वो अपडेट नहीं होगा, एंड लेट्स इमेजिन एक लाख से ज़्यादा लोग इस एपीआई पे काम कर रहे हैं एंड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आपने पुट पुश किया, बट बाद में आपने ये देखा अरे मैंने तो सिर्फ अपने सिस्टम पे ही उसको अपडेट की, एक्चुअल एपीआई में तो अभी भी पुराना डेटा ही है, तो बाकी एक लाख जो लोग जो यूज़ करें उनको तो गलत चला जाएगा, समझ रहे हो ना। डेट्स वाई अब जैसे ही आप इस फंक्शन तक पहुंच गए, अब आपको दिमाग लगा के ये सोचना है कि मैं पहले एपीआई में कैसे इसको अपडेट करूँ, उसके बाद उसके बेस पे मैं कैसे यहाँ पे अपडेट करूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। अब अगर आपको एपीआई पे अपडेट करना है तो वो तो इतनी कोई बड़ी बात है नहीं, क्योंकि यहाँ तो इन्होंने बोल दिया सिंपल सा PUT एंड then patch. अगर आप देखोगे forward slash post, forward slash post normal, उसके बाद आपको एक यूनिक डेटा वहाँ पे पास करना है जो आपको अपडेट करवाना है, ठीक है। सो कैसे होगा देखिए। सो गाइस चलते हम हमारे एपीआई वाले पार्ट पे। मैं यहाँ पे PUT यूज़ कर रहा हूँ, इट मीन्स मैं कंप्लीट सबको डिलीट आई मीन हटा के अपडेट करना चाहता हूँ नया, ठीक है। And if you want more about put versus patch let me know in the comment section. अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको समझना पड़ेगा फर्स्ट टाइम के लिए, कॉन्स्ट, ठीक है। अब ध्यान से देखना मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। मैं अब ये एज्यूम कर रहा हूँ कि हमें एक यूनिक आईडी मिलेगा, जिसके चलते मुझे ये पता चलेगा कि मुझे किस पर्टिकुलर POST को अपडेट करना है based on that ID. And उसके बाद मुझे एक एक्चुअल POST मिलेगा, एक एक्चुअल डेटा मिलेगा, जिससे मुझे ये पता चलेगा कि इस पर्टिकुलर आईडी में पुराने डेटा को हटा के ये जो नया डेटा है वो ऐड करना है, समझ रहे हो। तो एक ID to find out and then ये POST, जिससे वो ये बेसिकली नया POST जो आप मुझे अपडेट करना है, ये मेक श्योर करना है कि आपको ये इस तरीके से ही लिखना है। Then we need to return API dot, अब इधर पैच और PUT आप यूज़ कर सकते हो, you can go and try both and let me know in the comment section कैसा लगा। अब तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, फॉरवर्ड स्लैश POST ये तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हमें एक और dynamic वैल्यू यहाँ पे पास करना है, दैट इज़ योर आईडी, कि मुझे किस POST को अपडेट करना है। एंड मैं आशा करता हूँ कि इस रूट को देख के आपको कुछ ना कुछ आपका पास्ट मेमोरी अपडेट हो रहा होगा, राइट। <laughs> मतलब अगर आपको याद हो तो जब हम DELETE कर रहे थे POST में, तब हमें क्या करना था, एक POST को DELETE करना था, लेकिन हमारे एपीआई को कैसे पता कि किस POST को DELETE करना है। तो मैंने बोला भाई ये POST तो है ही, उसमें ये आईडी जो भी होगा आप उसको DELETE कीजिए, राइट। तो ये हम हमारा रूट ऐसा बना। सेम यहाँ पे भी वही, अब आपको अपडेट करना है, वो बोलेगा ठीक है सौ POST है, किस POST को अपडेट करना है। मैंने लेट से सेकंड को क्लिक की तो वैल्यू यहाँ पे चला जाएगा सेकंड। अब उनको पता चल गया अच्छा सेकंड नंबर के POST को मुझे DELETE कर आई मीन अपडेट करना है, बट किस डेटा से अपडेट करना है वो भी तो देना पड़ेगा ना। सो कॉमा ये जो POST है मैंने पास कर दी, ठीक है। आई होप इतना पता चल गया। अब इसको आपको GET करना है, फॉर्म पे आइए इस जगह पे। अब ये वो एक्चुअल एपीआई वाला फंक्शन है जो आप कॉल कर रहे हो। सो, यहाँ पे मैं आता हूँ। सबसे पहले हमें क्या पास करना है कि किस POST को अपडेट करना है, एंड वो डेटा मुझे कहाँ से मिलेगा, यूनिक आईडी ऑब्वियसली मुझे मिलेगा यहाँ से, ये जो मेरा अपडेट डेटा आईपी है। क्यों? क्योंकि जब भी कोई जब भी कोई इस पर क्लिक कर रहा है एडिट करने के लिए तो करंट एलिमेंट में पास कर रहा हूँ। करंट एलिमेंट में सेट अपडेट डेटा एपीआई की मदद से मैं मेरे इस स्टेट वेरिएबल को अपडेट डेटा एपीआई जो कि मेरा स्टेट वेरिएबल है उसको मैंने अपडेट कर दी। इसमें मेरा सारा डेटा है एंड इस डेटा के अंदर वी हैव आईडी ऑल्सो, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलूँगा, लेट्स गो ओवर हियर इस जगह पे एंड मैं वो पास कर रहा हूँ dot we have a ID and second मुझे वो डेटा पास करना है जिसको मुझे अपडेट करना है। एंड इफ यू रिमेंबर कल के video में ही यूज इफेक्ट की मदद से अगर वो डेटा प्रेजेंट है तो मेरा जो ये एक्चुअल सेट डेटा है, सेट एड डेटा, उसको मैंने अपडेट कर दी थी। इट मीन्स मेरा अपडेटेड डेटा है ये add data. Okay, so add post या ओवर here इस जगह पे, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो पार्ट है मैंने यहाँ पे पास कर दी। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, we need to make this async await. क्यों? क्योंकि अब ये जो एपीआई ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है। मतलब मैंने बोला इस पर्टिकुलर POST नंबर के जो भी POST होगा उसको आप इस डेटा से ऐड कर दीजिएगा, तो वो कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा वेट लगेगा, तो we need to wait. And जब वो अपडेट कर देता है हमारे एक्चुअल एपीआई को, तब हमें वो रेस्पॉन्स देता है जिसको मैं रेस्पॉन्स आर ई एस वाले कांस्टेंट वेरिएबल पे अपडेट करना चाहूँगा। मैं अब यहाँ पे चलूँगा और मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें क्या मिल रहा है रेस्पॉन्स में, ठीक है। इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। यहाँ पे मैं चलता हूँ इंस्पेक्ट पे, let's go with our network tab. मैं सेकंड वाले को क्लिक कर रहा हूँ, मैं थापा लिख देता हूँ एंड यहाँ पे टेस्ट अपडेटेड लिख देता हूँ, ठीक है। एंड मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए अनडिफाइंड दिखा रहा है एंड मुझे 500 मुझे एरर आ रहा है, ठीक है। बाय द वे क्यों आया देखे तो, हालांकि पेलोड मिल रहा है प्रीव्यू में, आईडी ओके, यहाँ पे कुछ तो भी प्रॉब्लम हो रहा है। अपडेट डेटा, ये अपडेट डेटा क्या है? ओ sorry, it's your update data API, update data API, ठीक है। अब यहाँ पे हम चलते हैं इस जगह पे, इसको मैं एक बार रिफ्रेश, देखो कितने अच्छे तरीके से बता भी रहा था हमें, एरर भी आ गया था वहाँ पे। मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ, इसलिए गाइस ये नेटवर्क टैब इंपॉर्टेंट है, आपको चीज़ें पता चलती हैं यहाँ पे। सो गाइस मैं वापस क्लियर कर रहा हूँ, सेकंड वाले को मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ, इस पर मैं लिख देता हूँ थापा टेस्ट अगेन अपडेट लिख देता हूँ एंड मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ। सो टू दिखाई दे रहा है एंड बूम गाइस सी, ये देखो सब कुछ यहाँ पे बराबर है। मैं इस पर क्लिक करूँगा, ध्यान से देखो हेडर्स पे देखो आपका देखो रिक्वेस्ट का मेथड पुट, ये रिक्वेस्ट यूआरएल देखो ये आपका बेस यूआरएल है and post hyphen two, post hyphen two मतलब सेकंड नंबर के POST को आपको अपडेट करना है। एंड पेलोड में हमने जो डेटा पास की थी, रेस्पॉन्स में मुझे जो डेटा मिल रहा है सब है यहाँ पे, मतलब रेस्पॉन्स में मुझे इतना डेटा आ रहा है ना। तो देखो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है। एंड बाय द वे जब हम इतना कर ही रहे, so let's go with try and then catch, ठीक है, ऑल राइट। अब यहाँ पे अब ध्यान से देखो कि मुझे उस पर्टिकुलर पार्ट को अपडेट करना है, कैसे कर सकता हूँ।
मेरा जो एक्चुअल डेटा है वो ये है, सेट डेटा, डेटा के अंदर सारा डेटा है, राइट। सेट डेटा को मैं कॉपी कर रहा हूँ जिसके अंदर पूरा वो सौ के सौ, अ, डेटा थे हमारे। मुझे क्या करना होगा, ध्यान से देखिए, मैं मेरे जो सौ डेटा है उसको मैं लूप चलाऊंगा, ठीक है। कैसे बोलने से, द मोमेंट आप इस तरीके से प्रीवियस लिखते हो तो होगा ये कि अब यहाँ पे अगर मैं कंसोल डॉट लॉग एंड अगर मैं प्रीवियस लिख दूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ, इनको मैं हटा रहा हूँ, मैंने एडिट पे क्लिक की, कुछ भी उल्टा फुल्टा लिख के अब मैं एडिट पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे कंसोल डॉट लॉग में क्या मिलता है आप ध्यान से देखना, ठीक है। सो ये देखो, कंसोल डॉट लॉग अगर मैं आपको बताऊँ fifty two, so it's a fifty two, fifty two में अगर आप देखोगे मुझे पूरे सौ के सौ डेटा मुझे मिल रहा है, पूरे सौ के सौ डेटा मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, अब द मोमेंट मैं इसके डेटा को अपडेट करता हूँ हमारा एक्चुअल डेटा अपडेट हो जाता है, राइट। तो मैं क्या करना है आप देखना, मैं रिटर्न प्रीवियस का ही मैं लूप चलाऊंगा, मैं ये बोलूँगा भाई वन बाय वन हमें यहाँ पे भी करंट एलिमेंट मिलेगा। अब ध्यान से देखना, रिटर्न मेरा जो भी करंट एलिमेंट डॉट आईडी अगर वो ट्रिपल इक्वल टू हो जाता है जो भी रेस्पॉन्स मिला उसकी आईडी से, जो भी रेस्पॉन्स मिला उसकी आईडी से, तब इतने सारे सौ में से जिसका ये मैच कर गया सिर्फ उसी का ही डेटा मुझे अपडेट करना है with this part, else keep that current element as it is. I hope आप समझ गए होंगे मैंने क्यों डेटा लिखा है, क्योंकि हमें डेटा मिलता है रेस्पॉन्स में। देखो ना, रेस्पॉन्स में हमें इतने सारे डेटा मिल रहे होते हैं, ठीक है। ये बाय डिफॉल्ट आप समझ जाओ कि डेटा में हमें मिलता है डेटा, आप इतना समझ जाइए। तो ये आई होप पता चल गया होगा। अब इससे मैं क्या कर रहा था, मेरे जितने भी सौ के सौ डेटा थे मैंने लाइक प्रीवियस के अंदर हमें मिल ही रहा था, रिटर्न मैप मेथड लगाया, करंट एलिमेंट जो भी सौ में से मैच कर गया हमारे इस आईडी से, सौ में से कोई ना कोई एक तो मैच करेगा ही ना, जो भी मैच हुआ सिर्फ उसका डेटा जो एक्चुअल मेरा डेटा जो मैं चाहता हूँ वो कर, उसको अपडेट कर दो, बाकी नाइन्टी नाइन को एज इट इज जो है सो रहने दो। हो गया ना अपडेट, और क्या चाहिए, ठीक है। सॉरी नॉट ओवर हियर, यहाँ पे चलता हूँ, एडिट थापा टेस्ट एंड मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ। सो थ्री टू वन एंड कुछ भी नहीं हुआ। लेट चेक इट आउट क्यों हुआ ऐसा। कंसोल ऑब्जेक्ट, देखो ना डेटा, अब आपको पता चल रहा होगा क्यों मैंने वो किया था। देखो डेटा में हमें मिलता है रेस्पॉन्स डॉट डेटा में, इस जगह पे कुछ तो भी प्रॉब्लम हो रहा है। सेट डेटा प्रीवियस, प्रीवियस को लूप लगाया, current element dot I D and response, ओके, कहीं ना कहीं रिस्पॉन्स डॉट आई डी, एक काम करते हैं ना, ये जो आईडी है, क्योंकि आईडी तो मेरा एक्चुअल जिसको यूज़र ने क्लिक किया वो तो मुझे मिल ही रहा है ना, ये, ये है ना आईडी, कहीं ना कहीं इसको करके देखते हैं एक बार, ठीक है। एंड रिस्पॉन्स डॉट डेटा तो बाय डिफॉल्ट Axios का डेटा डॉट डेटा में ही आता है, तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाइटल एंड वो ऑटोमेटिक वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। एंड आ, लगे तो एक और चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो, दो कि इतना कोई वो नहीं है, बट हम एक जस्ट कंडीशन ऐड करें कि हाँ अगर सब बराबर होता है तो आप ये कर देना, कुछ इस तरीके से, ठीक है। बस मैंने एक ये अपडेट किया है क्योंकि आईडी तो मेरे पास यहाँ था ही, कहीं ना कहीं मुझे वो रेस्पॉन्स का आईडी में पंगा लग रहा है थोड़ा सा। इसको हटाता हूँ, सेकंड वाले को क्लिक किए, टेस्ट थापा। अब मैं एडिट पे क्लिक करने जा रहा हूँ। So three two one and boom guys, ये देखो हो गया, मेरा काम हो गया। Payload, we have title and then body, preview, हालांकि प्रीव्यू में आईडी तो था ही, रेस्पॉन्स में भी था आईडी, but it's fine. Console पे क्या है, we have a data. Okay, see this is the data I am getting from forty nine, forty nine, forty nine. Okay, ये जो रेस्पॉन्स है, दो रेस्पॉन्स में ID, okay it's response dot data, response में मुझे ये सब कुछ आ रहा है एंड मैंने रेस्पॉन्स डॉट आई डी लिखा था, but in reality response dot data dot I D इस तरीके से मुझे लिखना था, response dot data dot I D. फिलहाल डेटा में बॉडी भी है, टाइटल भी है, आईडी भी है, तो मतलब ये कि अगर response dot data dot I D भी अगर मैं कर देता तो भी मेरा ये काम करता। इस फिर से यहाँ पे, हाँ, and by the way guys, ये रियल एपीआई के साथ हम काम कर रहे हैं एंड हमारे पास पावर नहीं है कि रियल एपीआई को हम चेंज कर दे, तो इसलिए वो फर्स्ट टाइम तो अपडेट होगा बट रिफ्रेश करते ही चला जाएगा। टेस्ट थापा, अब ध्यान से देखना, एडिट पे क्लिक कर रहा हूँ and boom guys, see this is it, यही मैं दिखाना चाह रहा था। सो डेटा तो था, हेडर्स है, रिक्वेस्ट है, सब कुछ है, ये हो गया। बट नाउ दो तीन चीज़ें हैं जो आपको मेक श्योर करना है, एंड that is कि वंस जब आप ये कर देते हो तो अभी भी आपका ये बटन एडिट फेस पे ही है, राइट, जबकि अब तो ये नॉर्मल POST हो जाना चाहिए था। एंड सेकंड, ये जो दो डेटा है अभी भी वो एज इट इज पड़े हुए हैं। तो सबसे पहले वो दो डेटा को तो हम बहुत ईजिली खाली कर सकते हैं with the help of this particular code जो हमने POST के दिन देख लिया था। अगर ये सक्सेस हुआ, इस होने के बाद अब ये कर दीजिए, आप इसको भी हटाओ, ठीक है। इतना भी अगर आप कर दोगे, है ना, मैं यहाँ पे चलता हूँ, एडिट, कुछ भी उल्टा पुल्टा लिख के छोड़ा, ये देखो एटलीस्ट ये दोनों तो भी एम्प्टी हो गए, बट ये एडिट अभी भी वहाँ पे एडिट ही है, ना कि ऐड है। तो मैं क्या करूँगा, ये क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन है, अगर वो एम्प्टी होता है तो ऐड वाला बटन दिखाना, नहीं होता है तो एडिट। बट जब मैंने यहाँ पे एडिट कर चुका है तब तो ये एम्प्टी हो जाना चाहिए था, बट ये एम्प्टी नहीं हुआ। उसके पीछे का रीज़न बहुत है, बट मैं एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ। कभी भी अगर आप, आपको उसको अगर एम्प्टी करना है तो क्या करेंगे हम, स्टेट वेरिएबल को कभी भी चेंज करना है तो ऑलवेज उसका जो अपडेटेड फंक्शन है उसको चेंज करना होगा, उसको अपडेट करना होगा। So that's the reason why क्यों मैंने ये जो इस अपडेट डेटा एपीआई का अप, आ, जो अपडेटेड फंक्शन है इसको मैंने GET किया था। अब यहाँ पे ठीक इसके नीचे मैं आऊँगा and boom guys this is it, खत्म। सॉरी गाइस यहाँ पे मुझे नहीं करना है, इसके नीचे मुझे आके करना है। तो पहले तो एम्प्टी कर दो एंड दूसरा उसको टोटली मैंने एम्प्टी कर दी, खाली टाइटल एंड बॉडी लिख के नहीं छोड़ा क्योंकि इसको मुझे एम्प्टी करना है उसके बेस पे ही। तो इज एम्प्टी रहा तो ऐड एंड उसके बेस पे ही तो ये पर्टिकुलर कोड चालू है। बस इतना अगर आप मैं कर दूंगा तो मेरे सारे परेशानी दूर। थापा हैप्पी, क्योंकि इतना हमने किया। तो अब मैं अगर एडिट पे क्लिक करता हूं and boom guys see this is it, खत्म, मेरा काम हो गया। So now we have this particular code, दोनों फील्ड एम्प्टी हो गए, एडिट्स का वो ऐड हो गया है, ये भी मेरा अपडेट हो गया है। अब अगर मैं यहाँ पे थापा, आ, POST एडिट अगर मैं लिखता हूँ एंड ऐड पे क्लिक करता हूँ तो सब अपनी जगह है एंड एट द बॉटम पे मैं चलूँगा। So we have edit our new post over here. तो मतलब POST भी हो गया, एडिट भी हो गया, तो दोनों काम हम एक साथ कर रहे हैं। एंड अगर मुझे किसी को DELETE करना रहा तो लेट्स से इसको मैं अगर DELETE करता हूँ तो ये DELETE भी हो रहा। अब ये जो मेरा सेकंड था वो फर्स्ट पे आ गया and read and and read तो हम कर ही रहे। सो गाइस हमने देखा H T T P GET method, POST method, DELETE method and PUT method. तो ये पूरे के पूरे CRUD operation मैंने आपको करके बताए एंड मैंने दिखाया कि रियलिटी में प्रोफेशनल्स कैसे काम करते हैं एंड किस तरीके का ये रूट बनता है बेस यूआरएल Axios की मदद से। एल्स अभी तक आपने खाली फैच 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 खेला होगा, बट इन रियलिटी कैसे ये आपका काम कर रहा है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जब आप रूट डिफाइन करते हो for each particular H T T P method, तो उसको भी आपको मन में बेसिकली अपने दिमाग में ध्यान में रख के काम करना होगा। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली हमारे जो रिएक्ट फुल स्टैक वेबसाइट था यूजिंग Axios वो कंप्लीट हो चुका है, हमने सब कुछ कर लिया है। अब बारी आती है इसे हमें लाइव होस्ट करने की। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था, मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, एक होगा फॉर फ्री, दूसरा होगा एक्चुअल लाइव सर्वर, अपना खुद का लाइव सर्वर पे कैसे आप होस्ट कर सकते हो। एंड उसके लिए हम यूज करने जा रहे हैं व्हाट, होस्टिंगर। एंड बताना चाहूंगा गाइस, अगर आप एक सर्वर बाय करने का सोच रहे थे या अगर आप अपनी फ्रीलांस जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो, स्टार्टअप या कॉलेज में कुछ भी प्रोजेक्ट हो या जो भी आप करना चाहते हो गाइस, उसके लिए we need one paid server no matter what. तो बहुत सारे ऑप्शंस है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा टू चेक आउट होस्टिंगर, क्योंकि पिछले चार साल से मैं होस्टिंगर यूज कर रहा हूँ। इसमें गाइस आप कोई भी प्लान उठा लो एक्सेप्ट वन मंथ को छोड़ के, आपको free domain, free S S L certificate, free email, WordPress, free A I website builder guys, twenty four by seven का चैट सपोर्ट, आपको गाइस 99.9% का अप टाइम गारंटी मिलता है।
सबसे बेस्ट पार्ट तो ये है कि guys thirty days money back guarantee, अगर आपको पसंद नहीं आया तो आप लाइक भी रिफंड भी आपको मिल जाएगा। एंड बेस्ट पार्ट, इन्होंने रिसेंटली अपना नया डेटा सेंटर मुंबई में स्टार्ट किया और आपको क्या चाहिए, वेबसाइट और फास्ट हो जाएगा। एंड उससे भी बेटर चीज़ तो ये कि guys I have a special coupon code और एक लिंक है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां पे आप जरूर क्लिक कीजिएगा। एंड कूपन कोड है T H A P A Thapa seven, इसको एंटर करना बिल्कुल मत भूलेगा। You will get extra ten percent discount on existing discount. My god, ये है ना इतना ज्यादा ऑसम, तो देरी किस बात की गाइस, आपको देखो सर्वर तो बाई करना ही पड़ेगा, है ना, जो ओरिजिनल प्राइस है वो भी उसमें, लेकिन आप मेरे लिंक से करते हो, यानी कूपन कोड यूज करते हो, देन गाइस आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है। ऊपर से मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ तो गाइस बेस्ट ही होने वाला है। कुछ भी डाउट हो कमेंट करके जरूर बताना। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली वो घड़ी आ गई है जहां अब हम इसको क्या करने वाले हैं, लाइव होस्ट करने वाले हैं फ्री में एंड देन पेड सर्वर में, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि ऑलरेडी इसको ना मैं अपने होस्टिंग सर्वर पे लाइव होस्ट कर चुका हूँ, आप देख सकते हो, एंड मैं अभी वापस करके भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो बहुत प्यारा ये दिखाई दे रहा है। अब हमें क्या करना है, देखो जब बात आती है रिएक्ट एप्लीकेशन को होस्ट करने के लिए, तो ये जो कोड है हम इसको होस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो क्या करना पड़ता है देखिए, अब सबसे पहले हमें एक कमांड लिखना पड़ेगा जिसके चलते हम हमारे ये जो डेवलपमेंट वाले कोड है इसको प्रोडक्शन रेडी कोड में कन्वर्ट करेंगे। डेवलपमेंट कोड को हमें प्रोडक्शन रेडी करना है, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए हमें एक कमांड मिलता है and that is your N P M run and then build, ठीक है। इस कमांड को लिखने से पहले जल्दी से मैं आपको एक चीज़ ये दिखाना चाहूँगा। This is our application right. यहाँ पे आप देखो नोड मॉड्यूल्स है, पब्लिक है, सोर्स फोल्डर के अंदर हम काम करते हैं यहाँ पे। लेकिन द मोमेंट ये जो N P M run and then build वाला कमांड में जो करने वाला हूँ, हमारा प्रोडक्शन रेडी वाला जो कोड है हमें यहाँ पे एक नया फोल्डर के अंदर मिलने वाला है। पहले हमें बिल्ड फोल्डर मिलता था, but now days we are getting dist folder क्योंकि हम वेट में इसके साथ काम कर रहे हैं, ठीक है। देखना the moment N P M space run space build में लिख के एंटर हिट करता हूं, within a few second, oh my god, within a few बोलने ही वाला था कि लाइक हो गया ये, ठीक है। तो अब आप बहुत ध्यान से देख सकते हो we are getting one new folder. यहाँ पे आप देख सकते हो डिस्ट करके एक फोल्डर आ गया। तो ये वो जो फोल्डर है, इसी फोल्डर को अब आपको अपने सर्वर पे होस्ट करना है, बस खत्म, कुछ नहीं, बाकी किसी से लेना देना नहीं, सिर्फ ये जो डिस्ट फोल्डर है इसको अब हमें होस्ट करना है, ठीक है। सो, uh, मैं चलता हूँ यहाँ पे, सबसे पहले let's go with our Netlify, वहाँ पे हम चलते हैं। बहुत ईजी है, बहुत ईजी, ठीक है। सिंपली आप लॉगिन कर लीजिएगा यूजिंग गिटहब या नॉर्मल जो भी आपका मन हो। एंड यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो एट द एंड में we have this option called add new site. पहले फ्री में बताऊंगा क्योंकि बहुत ईजी है, क्या लिमिटेशन है उस लिमिटेशन को हटाने के लिए मैं आपको बताऊंगा why we need actual paid server.
इस पर आपको क्लिक करना है। Then we are getting this three option, जिसमें से डेप्लॉय मैनुअली पे मैं क्लिक करने वाला हूँ। हालांकि आप नॉर्मली अगर गिटहब के थ्रू कर रहे हो तो सिंपली आप इसको सेट कर सकते हो। तो इसको मैं क्लिक कर देता हूँ डेप्लॉय मैनुअली पे, ठीक है। मैं यहाँ पे चलूँगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं ऑलरेडी मेरा जो डिस्ट फोल्डर है उसको मैं सिलेक्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख लीजिए this is my dist folder, ठीक है। ये आप देख सकते हो मेरा डिस्ट फोल्डर है। इसको मैं क्लिक करूँगा वन टाइम एंड ख़त्म। एंड मैं यहाँ पे बॉटम पे आई होप आप लोग को ये दिख रहा है एंड that is upload का ऑप्शन है। यहाँ पे देखो अपलोड बटन, इस पर मैं क्लिक करने वाला हूँ। एंड I know फिलहाल अभी आपको नहीं दिखेगा क्योंकि मेरे पीछे था वो, आई मीन मेरे इमेज के पीछे <laughs> वीडियो में। तो मैंने अपलोड पे क्लिक कर दी, ये मेरा अपलोड हो रहा है, ठीक है। एंड आप देख सकते हो कि guys within a few second इसका भी काम तमाम, लाइक ये देखो कंप्लीट हो गया है। And here we are getting a link and that is open production deploy, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ एंड ये देखिए हो गया। मैं लेट से इसको मुझे एडिट करना है, मैं लिख देता हूँ थापा, यहाँ पे सब्सक्राइब गाइस प्लीज़, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। एंड मैं द मोमेंट एडिट पे क्लिक कर दूंगा एंड बूम गाइस सी, ये देखिए तो आपके सामने ही ये लाइव हो, हो चुका है एंड लाइव में मेरा काम हो गया। But there is a problem and that is a darling. ये क्या बात हुई भाई, ये डार्लिंग क्यों बोल रहा मुझे, ये समझ रहे हो आप, देख रहे हो ना मेरा यू आर एल कैसा है, ये घटिया सा यू आर एल, ये आप किसको शेयर करोगे आप, ये ये कोई हम six six E one three six two ऐसा हम नहीं करते, राइट। तो क्या करेंगे, डोंट वरी, इसका उपाय है अपने पास। ये वी हैव दिस ऑप्शन जहाँ पे आप देख सकते हो साइट कॉन्फ़िगरेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। Then we have this option called change site name, इस पर आइए एंड फाइनली ये जो नाम है आप इसको हटाओ, यहाँ पे आप लिख दीजिए React Axios, ठीक है। एंड मैं सेव पे क्लिक करता हूँ। ओ माय गॉड, ये नाम ऑलरेडी टेकन है, सो React API, ये भी आई गेस ऑलरेडी किसी ने लिया होगा, yes. React underscore X underscore Axios API, या रिएक्ट फुल स्टैक हम कर सकते थे, बट यस ये नाम अभी तक किसी ने लिया नहीं है। मैं अब यहाँ पे जाऊँगा, सो फाइनली सेम मेरा एप्लीकेशन बट उसका नाम अब थोड़ा बेटर लग रहा है and that is React Axios API dot Netlify dot app. This is it, मेरा काम खत्म। फ्री में हमें इतना मिलेगा एंड ये इनफ है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये है कि अभी भी लाइक like, नाम ये आपका नहीं है, लाइक किसी और सब डोमेन का नाम हमें यहाँ पे मिल रहा है। क्या हो अगर आपको चाहिए, let's say mine is Thapa Technical, right. So React Axios dot Thapa Technical dot com, तो वो एक सब डोमेन के अंदर मैं ऐड कर रहा हूँ, काश ऐसा कुछ हो जाए। तो अगर ऐसा आपको चाहिए then guys we need our own server. And ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो गाइस आपको फ्री में नहीं मिलने वाला, क्योंकि अगर फ्री में ही सब मिल गया तो फिर तो सर्वर का ये जो धंधा है वही चौपट हो जाएगा, है ना। एंड यहाँ पे आप क्या ही कर लोगे। तो उसके लिए नाउ गाइस अब मैं आपको बताऊंगा कि होस्टिंगर में आप इसको किस तरीके से कर सकते हो। It's super duper easy, just log in कर लीजिएगा, ठीक है। सो गाइस मैंने यहाँ पे कर लिया है लॉगिन, ठीक है। आप सिंपल लॉगिन हो करने के बाद कुछ नहीं करना, सिंपल यहाँ पे जो साइट में आपको दिख रहा है वेबसाइट्स, इस पर आप आइए, ठीक है। आप देखोगे होस्टिंगर का जो यूआई है ना, यूजर इंटरफेस, बाकी जितने भी उनमें से मुझे तो लगता है वन ऑफ द बेस्ट है, क्योंकि इसमें एक तो हमें एच पैनल मिलता है एंड ऊपर से बहुत ही नीट एंड क्लीन इसका यूआई है। सो, मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे पास बहुत सारे डोमेन भरे पड़े हैं। मैं तो एच वाला जो डोमेन है उस पर मैं एक सब डोमेन क्रिएट करूँगा। We have this H T M L course dot online. मैं क्या करता हूँ, इसके मैं यहाँ पे जा रहा हूँ डैशबोर्ड पे, ठीक है। मैं डैशबोर्ड पे आ गया। सो फाइल मैनेजर पे जाऊँगा तो ऑब्वियसली वहाँ पे मेरे को अपलोड एंड ऑल करना है, सेम वही डिस्क फोल्डर, लेकिन उससे पहले मुझे एक नया सब डोमेन क्रिएट करना होगा। तो मैं डोमेन पे चलता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो on this side we have this domain and then we have this sub domain. तो इसको मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो गाइस मैं एक न्यू सब डोमेन क्रिएट कर रहा हूँ एंड वो जो लिंक है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ React API, एक काम करता हूँ React Axios लिख देता हूँ, ठीक है। एंड मुझे कस्टम फोल्डर चाहिए, copy and then paste and मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो basically public underscore H T M L ना, ये आप याद रखिएगा कि फिलहाल मेरा जो ये एप्लीकेशन है, मैं अगर आपको दिखाऊं, क्लियर कर देता हूँ इसको, आपको मैं क्या दिखाना चाहता हूँ, एक्सप्लोरर, ठीक है, एंड डॉट, ये लिखने से ना आपका जो एक्चुअल करंट फोल्डर है वहाँ पे आप आ जाते हो। तो टॉप पे दिखाई दे रहा है कि मैं new volume app coding Axios, Axios YouTube, उसमें एक न्यू प्रोजेक्ट के अंदर ये मेरा डेटा है। तो मेरा क्या है, एक एस एस डी, पहले हार्ड ड्राइव होता था, अभी we have this S S D या एन वी एम ई, दोनों में से एक है मेरा जो भी है, बट उसके अंदर मेरा ये डेटा है, राइट। तो कहीं ना कहीं एक स्टोरेज है, उस स्टोरेज के अंदर एक फोल्डर बनाया, उसके अंदर मैंने मेरे डेटा को ऐड करके रखा है। सेम वही सर्वर में जब हम बात करते हैं तो सर्वर में भी हम किसी कंपनी का सर्वर खरीदने का मतलब एक उनका जो एस एस डी है उनमें हम एक स्पेस बाई कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैंने one G B, one G B बोल रहा हूँ, सॉरी हंड्रेड जी बी या टू फिफ्टी जी बी का स्टोरेज मैंने उनके सर्वर में बाई कर ली। तो वहाँ पे मैं एक फोल्डर बना रहा हूँ एंड बाय डिफॉल्ट वो folder always public underscore H T M L होता है। उसके अंदर मैंने रिसेंटली अभी एक बना दिया जिसका नाम है React Axios. तो ये उसके अंदर एक फोल्डर बन गया। अब उसके अंदर मुझे अपना फाइल ऐड करना है, अपना फोल्डर जो है वो ऐड करना है, वो सारे फाइल्स, एंड then कोई भी अब इस पर्टिकुलर यूआरएल को एक्सेस करेगा उसको वो डेटा मिल जाएगा। बस यही है, अपने सिस्टम के बदले अब हम किसी और के सिस्टम में डेटा ऐड कर रहे हैं। सर्वर का मतलब यही होता है, सिंपल, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ एंड मैंने आपको स्टार्टिंग में video बना के दिखाया था एंड या this is it, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको ये दिखाई दे रहा है। अभी इसको मैं ठीक करता हूँ, ठीक है। सो देखिए क्या करना है, ओवरव्यू पे आइए and we have this file manager. File manager पे आइएगा क्योंकि यहाँ पे आपको आपका पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल पे आइएगा, ये, ये, ये देखिए, so here we have this React Axios folder, इस पे आइए एंड बस कुछ नहीं, ये जो डिफॉल्ट है कंट्रोल ए डिलीट एंड मैं डिलीट पे क्लिक कर रहा हूँ, मुझे इसको हटाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम आ, ये जो ऑप्शन दिख रहा है ये है आपका अपलोड का बटन जो हमें एकदम एंड में मिलता है, तो इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। मुझे कंप्लीट फोल्डर को अपडेट करना है। आप देख सकते हो we have this dist folder once again, इस पर मैं अभी क्लिक करूँगा एंड मैंने अपलोड पे यहाँ पे मुझे सेम वो जो मैंने आपको दिखाया था अपलोड वाला पार्ट, इस पर मैं क्लिक करने जा रहा हूँ। एंड मैंने ये कर दी क्लिक। एंड आपसे पूछ रहा अपलोड करना है फोर फाइल्स, यस ऑब्वियसली मुझे इसको अपलोड करना है। सो गाइस मैं, ओ माय गॉड, मैं बोलने ही वाला था, ये होस्टिंगर देख लो, आप खुद ही देख लो, हो भी गया ये। कंट्रोल ए मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हो ओ भैया, ये जो पार्ट दिख रहा है ये है आपका मूव, क्योंकि इसको ना मुझे एक्चुअल फोल्डर के अंदर डालना है जो कि मेरा ये होने वाला है एकदम टॉप। एंड मूव पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो द मोमेंट ये कर दी तो अब फाइनल मेरा काम हो गया। देखो ध्यान से, पब्लिक अंडरस्कोर एच के अंदर React Axios उसका घर है, उसके अंदर मुझे ये फोल्डर को अपलोड करना। तो फंडा यही है, कोई भी आप सर्वर उठा लो सबका यही है पब्लिक अंडरस्कोर एच के अंदर, वीपीएस एंड वो सबको छोड़ के, ठीक है। बाकी वेब होस्टिंग सबका सेम है। मैं, मेरा काम खत्म। अब मैं अगर इसको रिफ्रेश करूंगा so three two one and boom guys, see हो गया। देखो ये मेरा लाइव होस्ट हो चुका है, कितना प्यारा दिखाई दे रहा है। React Axios dot H T M L course dot online. अगर मैं Thapa Technical डॉट कॉम में करना चाहता हूँ वहाँ पे भी कर देता React Axios dot Thapa Technical dot com. तो अपना खुद का सर्वर जब होगा तो पावर ही पावर, फ्रीडम ही फ्रीडम, जो करना है करो। एंड यहाँ पे भी अगर एडिट करता हूँ, थापा इसको हटाता हूँ, like share and subscribe guys please. मैंने कहा ना फाइव थाउजेंड लाइक का है, एंड देखो मेरा काम हो गया, ठीक है। चाहो तो चलो इसको डिलीट कर दो, देखो डिलीट भी हो गया। तो सब मेरा ये काम हो गया है। तो गाइस कैसा लगा आपको आज का video? Alright guys, this is it. आज इस video के लिए इतना ही एंड आई होप video बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा। स्टार्टिंग में आपने सोचा होगा यार क्या होने वाला है इस video में, बट एट द एंड आते आते आपने देखा कितना ऑसम video था। नाउ अब आपको ये नॉलेज आ गया कि ये जो H T T P GET POST PUT and then DELETE method, इसके साथ हमें कैसे खेलना है, स्पेशली विथ Axios, जहां हमने रियल API के साथ करके एक कंप्लीट ऑपरेशन बनाया, लाइव होस्ट करके भी बताया। सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ मेरे एंटायर यूट्यूब वीडियोस का सोर्स कोड अगर आपको चाहिए एट ओनली टू फोर्टी नाइन रुपीज, जो कि बहुत ही ज्यादा कम है, एक सबवे में बर्गर नहीं मिलने वाला आपको, तो वो भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। एंड स्टार्टिंग में कहा था गाइस, इस video को प्लीज लाइक कर दीजिएगा, लाइक टारगेट सिर्फ फाइव थाउजेंड लाइक्स है। एंड कमेंट जरूर कीजिए आपको कैसा लगा, दोस्तों को भर भर के शेयर कर दीजिएगा। एंड नेक्स्ट सब्सक्राइबर काउंट है सिर्फ और सिर्फ सात लाख, सिर्फ सात लाख, हम बहुत करीब है गाइस। एंड हमारा अब इसके बाद फाइनल जो रिएक्ट का मेगा प्रोजेक्ट है वो आने वाला, एंड आई होप आप लोग बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो। सो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं अब आपको नेक्स्ट video में। Till then guys, thank you so much, take care.